हेलो एवरीवन, VIGYAN VRIKSH में आप सभी का स्वागत है। आप लोगों ने इनऑर्गेनिक के बहुत सारे टॉपिक्स के ऑलरेडी क्वेश्चंस कर लिए हैं, जिसमें से आपने देखा होगा आपका कोऑर्डिनेशन, केमिकल बॉन्डिंग वगैरह ऑलरेडी हो रखा है। ठीक है, अब आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक जो शुरू होने जा रहा है वो क्या है, ऑर्गेनोमेटालिक्स का है। ठीक है, ऑर्गेनोमेटालिक्स के बहुत ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, इनके हम क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे कैसे करने हैं। और मैं पहले ही बता रहा हूं, यहां पर से इन क्वेश्चंस को देखने के बाद आप ऐसे मत समझिएगा कि आपने ऑर्गेनोमेटालिक्स नहीं पढ़ी। बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको 100% आ रहे हैं, बट क्वेश्चन गलत करोगे ड्यू टू स्टेटमेंट। वहां पर स्टेटमेंट बहुत जरूरी हो रही है। ये मैं सेशन स्टार्ट होने के बाद पहले ही बोल रहा हूं और सेशन एंड होने के बाद भी ये लाइन बोलूंगा। क्वेश्चन बहुत ही जेन्युइन है, नॉर्मल और ऑथेंटिक है, बट ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन की स्टेटमेंट क्या बोली गई है। ठीक है, तो यहां पर से पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है, the number of metal metal bond in this complex where each rhodium is in square planar arrangement is. तो देखिए, अगर आपके सामने ये कॉम्प्लेक्स दिया गया है तो यहां पर क्या होगा, रोडियम होगा। सेकंड में भी यहां पर रोडियम होगा। फिर यहां पर क्या दिया गया है, CO2 है, मतलब एक CO है, यहां पे मैं एक CO यहां मेंशन किया हूं, यहां पर CO है और यहां पर CO है। इसके बाद यहां पर क्या है, म्यू टू सी एल। म्यू का मतलब क्या होता है, आपको सबको पता है, ब्रिजिंग होती है, है ना। म्यू का मतलब होता है ब्रिजिंग, और टू का मतलब यहां पे, क्योंकि यहां पे कुछ नहीं लिखा है, अगर खाली म्यू लिखा है या म्यू टू लिखा है, इसका मतलब है दो मेटल्स के बीच में ब्रिजिंग हुई। लेकिन अगर वो म्यू थ्री म्यू फोर लिखा है, उसका मतलब होता है कि वो कितने मेटल, तीन या चार रिस्पेक्टिवली मेटल्स के साथ जुड़ा है। इसके साथ साथ में आपका क्या दिया गया है, कुछ नहीं दिया गया है। अब यहां पर जरा देखो, यहां पर है दो, यहां पर है दो, यहां पर तीन होता है, यहां पर तीन होता है, यहां दो होता है, यहां दो होता है। ये कोबाल्ट कौन रहेगा, आयरलैंड। ठीक है, तो यहां पर कितना नौ होता है इसका, तो नौ इसका और नौ इसका। कई लोग कहेंगे सर क्लोरीन यहां कैसे लिख दिया तीन। देखिए, जब क्लोरीन किसी एक मेटल से जुड़ता है तो ये आपका अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज्यादा होती है इन कंपैरिजन टू पेयर्ड, इसलिए सबसे पहली तो डोनेशन यहां से करता है। वाइल अगर सेकंड मेटल आता है तब इसकी इलेक्ट्रॉन डोनेशन कहां से होती, इस जगह से। तो देखो यहां से एक और यहां से दो, मतलब टोटल एक क्लोरीन कितना दे रहा है, तीन दे रहा है। तो इस तरह की यहां पे चीज देखने को मिलती है। अगर आप इसको कैलकुलेट करने जाओगे तो नौ चार तेरह, तेरह और तीन यहां से आएगा सोलह, एक के लिए सोलह और इसके लिए भी यहां पर से सोलह आ रहा होगा। अब इसमें से क्या बात पूछी गई थी, number of metal metal bond. तो ध्यान से देखना, इन जनरल यहां पर बच्चे क्या कर देंगे, हमें पता है कि अगर यहां पर सोलह इलेक्ट्रॉन एक मेटल के लिए हो रहे हैं तो जनरली हमारा अठारह इलेक्ट्रॉन कॉम्प्लेक्स कंप्लीट करते हैं। तो दो इसमें कम है, दो इसमें कम है, तो इनके बीच में यहां पर दो हम मेटल मेटल बॉन्ड बना देंगे तो दोनों का ही अठारह इलेक्ट्रॉन कंप्लीट हो जाएगा। तो आंसर ये लगा दोगे, ऐसी गलती मत करना, आंसर ये नहीं होगा, यहां पर आंसर जीरो होगा। दो रीजन दो है, जब आप स्टेबिलिटी ऑफ मेटल्स पढ़ते हो, स्टेबिलिटी की बात करते हो ना, तो स्टेबिलिटी में आप दो रूल पढ़ते हो। स्टेबिलिटी में दो रूल पढ़ते हो, एक 18 इलेक्ट्रॉन रूल पढ़ते हो और दूसरा आप कौन सा पढ़ते हो, 16 इलेक्ट्रॉन रूल पढ़ते हो। जब आप 18 इलेक्ट्रॉन रूल की बात करोगे तो यहां पर कौन आएगा, यहां पर आपका ऑक्टाहेड्रल देखने को मिलता है, टेट्राहेड्रल देखने को मिलता है और टीबीपी देखने को मिलता है। अगर आप इसकी बात करते हो तो यहां पर आपको स्क्वायर प्लेनर वाले कॉम्प्लेक्सेस देखने को मिलते हैं और स्क्वायर पिरामिडल टाइप के कॉम्प्लेक्स देखने को मिलती है। तो ये इसका थियरी पार्ट है। और अब इसका यहां पर से हमें जो कॉम्प्लेक्स दिया गया था तो क्या बोला गया था, वो स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है। Square planar complex tetra coordinated होते हैं, ऑलरेडी टेट्रा कोऑर्डिनेटेड है, 16 इलेक्ट्रॉन को फॉलो करते हैं तो 16 को ही फॉलो करेंगे। अगर मेटल मेटल बॉन्ड ड्रॉ करोगे तो यहां पर फिर आपका 18 पर पहुंच जाएगा, जो कि हमें नहीं कराना होता है। That means आपका ऑप्शन नंबर ए था। चलिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, sum of metal metal bond present in the following molecule obeys 18 electron rule species is this. मतलब हमारे पास इस बार उसने क्या बोला है, कॉम्प्लेक्स को 18 इलेक्ट्रॉन रूल को कंप्लीट कराओ और उसके बाद इस कॉम्प्लेक्स में और इस कॉम्प्लेक्स में जितने number of metal metal bond आने वो बताने नहीं है, उनको एड अप कर लो, उनका सम कर लो, तब आपको बताना है। तो यहां पर से क्या है, एक निकल है, यहां पर से दूसरा निकल है और यहां पर से तीसरा निकल है। इसके बाद में हर निकल के ऊपर क्या है, एक सीपी प्रेजेंट है, मतलब आपका वही साइक्लोपेंटाडाइनाइन, साइक्लोपेंटाडाइनाइन, ठीक ठीक है। अब इसके बाद यहां पर क्या है, सीओ, सीओ और देखो क्या लिखा है, म्यू थ्री, ये नीचे लिखा है, कभी ऊपर लिखा मिलेगा। तो इसका भी थोड़ी देर पहले क्या मतलब होता है, ब्रिजिंग हुई है कितने मेंबर्स के बीच में, उसको रिप्रेजेंट करता है। तो यहां पर से क्या है, म्यू थ्री, मतलब दो कार्बोनिल ऐसे हैं जो कि किन किन से जुड़े हैं। यहां पर अगर मैं बात करता हूं तो देखो ये तो म्यू टू हुआ और इसे हम क्या कहेंगे, म्यू थ्री। उसी तरीके से सिमिलरली अगर मेरे से सेकंड टाइम बोला जाएगा तो यहां से वन, यहां से टू, यहां से थ्री, इस तरह का कॉम्प्लेक्स है। उसके बाद यहां पर क्या दिया गया है, यहां पर पॉजिटिव चार्ज दिया गया है। अब जरा ध्यान से देखना, इनका इलेक्ट्रॉन काउंट करके हमको number of metal metal bond निकालना है। तो देखिए इसका कितना होता है, दस होता है, इसका भी दस होता है, इसका भी दस। इन सीपी का पांच पांच होता है इलेक्ट्रॉन काउंट, इस सबको पता होगा। और कार्बोनिल चाहे कभी भी ब्रिजिंग में हो और चाहे टर्मिनल पोजीशन में हो, इलेक्ट्रॉन काउंट कितना, ऑलवेज टू लेते हो, कितना, ऑलवेज टू। तो इन सबको जोड़ोगे दस, बीस, तीस, पंद्रह, मतलब पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पैंतालीस दो सैतालीस और सैतालीस दो उनचास। यहां से टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आ रहे हैं, उनचास। लेकिन कॉम्प्लेक्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होने का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन आयोनाइज किया है, तो यहां से माइनस वन हो जाएगा। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां से कितने आ गए, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां से अड़तालीस आ गए। अब देखो एक मेटल के लिए अगर हमें कितना चाहिए, अट्ठारह चाहिए, तो दो के लिए कितना चाहिए, छत्तीस चाहिए, तीन के लिए कितना चाहिए, चौवन चाहिए। लेकिन एक्चुअली में आपके पास कितना है, अड़तालीस है। अड़तालीस है तो आपको number of metal metal bond calculate करने के फॉर्मूले पे जाना ही नहीं है।
ठीक है, कि वहां पर होता है 18 n minus T V E upon two, यहां पे रखोगे तो 18 इंटू तीन माइनस यहां पर टीवी आया है आपका 48 अपॉन दो, तो यहां से आया चौवन, चौवन माइनस में 48 है, 48 अपॉन टू, तो चौवन माइनस अड़तालीस छह, छह बटे दो, आंसर आ गया तीन। हमको इस वाले मेथड से फॉर्मूले से निकालूंगा ही नहीं, मुझे पता है कि तीन मेटल्स के लिए जो हमारा टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, वो चौवन होना चाहिए। और अभी प्रेजेंट में हमारे पास कितना है, हमारे पास 48 है, तो यहां पर से इसके बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, छह आ रहा है। और किसी भी मेटल मेटल बॉन्ड बनाने के लिए जो इलेक्ट्रॉन काउंट की रिक्वायरमेंट होती है वो कितनी होती है, दो। तो इससे डिवाइड कर लोगे तो इसके टोटल मेटल मेटल बॉन्ड कितने आ जाएंगे, तीन। तो चाहे आप इस मेथड से निकालो, चाहे आप अपने बढ़िया सा लेंदी से फार्मूले वाले मेथड से निकाल लो, वो भी सही है। तो पहले के लिए तो तीन आ गए, सेकंड वाले के लिए जरा देखना, यहां पर एमएन है, यहां पर भी एमएन है, फिर इसके साथ में यहां पर एक सीओ जुड़ा हुआ है और यहां पर एक सीओ जुड़ा हुआ है, साथ में इसके एक सीपी ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है, सीपी मतलब आपका साइक्लोपेंटाडायनाइन, ठीक है, ये आपका सीओ हो गया, यहां पे सीओ हो गया। उसके बाद यहां पर पूछा गया है तो आप ऐसे देखो इसका कितना होता है, पांच दो दो और सात, सात और पांच बारह, बारह और चार यहां से कितने हो गए, सोलह हो गए, सोलह हो गए। तो ऑब्वियस सी बात है इनके बीच में कितने मेटल मेटल बॉन्ड होने चाहिए थे, दो। तो ये आपको देखने को मिल जाएगा। यहां पर से एक तरह से ये कैलकुलेशन हो गई। हाँ, इनमें से तीन आ रहे हैं ना, तो तीन बनाया तो है नहीं अभी हमने, तो इनको कुछ ऐसे बना देंगे, ठीक है, ये एग्जिस्टेंस हो जाएगी जिनके इलेक्ट्रॉन दो दो और दो हो जाएंगे। उसी तरीके से यहां पर से क्या हो जाएगा, दो और दो। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां पे कितना आ रहा था, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां जो है वो बत्तीस आ रहा था। काउंट कर लो, सात सात पांच बारह, बारह दो चौदह, चौदह दो सोलह और सोलह, वही चीज जस्ट इधर है, सोलह और पांच कितना हो जाएगा, सोलह, सोलह और पांच यहां से कितना हो गया, सोलह पांच इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, तेईस दो पच्चीस, पच्चीस और यहां से सात बत्तीस। तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहां से बत्तीस आ रहे थे। होने कितने चाहिए थे दो मेटल के लिए, तीन नहीं, दो मेटल के लिए कितने होने चाहिए, छत्तीस होने चाहिए। है कितने, बत्तीस। डिफरेंस कितने का आया, चार। एक मेटल मेटल बॉन्ड के लिए दो, तो इससे डिवाइड कर दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, दो आएगा, जो कि मैंने ऑलरेडी मेंशन कर रखा था। हमसे क्वेश्चन क्या पूछा था, तो कॉम्प्लेक्स ए और प्लस बी के जोड़ के बताओ, तो इसमें हमें कितने चाहिए, तीन, और इसमें हमें चाहिए दो। तो यहां से एम एम, ठीक है, metal metal bond in one, metal metal bond in two, इनका सम बताना था, तो आपका कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, जो कि आप अब ऑप्शन आसानी से लगा सकते हो। इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर क्या पूछा गया है, number of metal metal bond in this. देखिए अरे यार जस्ट पीछे यही क्वेश्चन करके सीपी एमएनसीओ का होल ट्वाइस का वहां पे पूछा गया है, तो बिना देखे इसमें क्या लगा दे। देखिए अभी इसका ही कैलकुलेट किया, सीपी का कितना होता है, सीपी का खुद का होता है पांच, एमएन का होता है सात, सीओ का होता है दो, टोटल सीओ है दो, ठीक है, और इसके बाद जो भी आएगा इसको टोटल से दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना आ गया, पांच सात पांच बारह, बारह और चार सोलह आ गया, और सोलह इंटू दो, यहां से टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने आ गए आपके, बत्तीस आ गए, ठीक है। और हमें चाहिए कितने होते हैं, छत्तीस चाहिए होते हैं, और छत्तीस में, ठीक है, छत्तीस अगर हो गया है तो यहां से छत्तीस में और इसके बीच में दो मेटल के लिए छत्तीस चाहिए होते हैं, और इसके बीच का डिफरेंस चार आ गया, चार बटे दो, तो यहां से मेटल मेटल बॉन्ड कितने बनेंगे, दो। पीछे भी ये तो अभी जस्ट देखी क्या है, तो इसमें यहां पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, तो यहां पर से ऑप्शन दो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी लेंदी क्वेश्चन है, तो सुनना यहां पर। यहां पे consider the following reaction, this complex CO के साथ में I2 की रिएक्शन करी गई, ए बना है, उसके बाद यहां पर हमने हाइड्राइड का अटैक कराया है और प्रोडक्ट बी बना है। तो सबसे पहले आपको रिएक्शन पता होनी चाहिए कैसे होता है। तो यहां पर से अगर आपने कोबाल्ट को उठा लिया तो यहां पर से जरा देखिएगा, ये आपका ग्रुप है सीपी, सीओ और सीपी, ठीक है। जैसे ही यहां पर आपने क्या डाला है, I2 की रिएक्शन कराई है, तो ध्यान से देखिएगा I2 जो है एज ए ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। तो अगर आपको नहीं पता है तो एक मिनट के देख लीजिए, यहां पर कितने इलेक्ट्रॉन है, 19 इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस है, और आपको पता है 19 वाले अनस्टेबल होते हैं। जैसा ही ऐसा होगा तो क्या होगा, अगले ही स्टेज में यहां पर से एक इलेक्ट्रॉन का रिमूवल होगा, और जैसे ही रिमूवल होगा तो कॉम्प्लेक्स क्या बन जाएगा, एक कटाइनिक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, यहां पर पॉजिटिव, और ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, 18 इलेक्ट्रॉन सिस्टम में, और स्टेबल हो जाएगा। अब ये हमारे पास क्या है, ये तो हमारे पास ए सिस्टम है, ए प्रोडक्ट है, लेकिन इसके ऊपर क्या अटैक कराया गया है, H minus का, और इसी को हाइड्राइड कहते हैं। या जब आप ऑर्गेनोमेटालिक्स पढ़ते हो तो वहां पर बोला जाता है कि यहां पे न्यूक्लियोफिलिक जो है अटैक होने जा रहा है एल्कीन के ऊपर, और इसको आप पढ़ते हो डीएमजी रूल में, वो क्या बताता है कि एल्कीन के ऊपर ऑर्डर कैसा होता है, किसके ऊपर फास्ट होता है, किसके ऊपर कम। लेकिन यहां तो वो लगेगा ही नहीं। रीजन क्या है, because यहां पर दोनों सिमेट्रिकल है, चाहे इस पे करा लो चाहे इस पे करा लो, तो डीएमजी रूल का यूज नहीं होगा। और कितने बार हाइड्राइड का अटैक होगा वगैरह, ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कितने नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्ज है, उतने बार ही अटैक होता है। एक है तो एक। कॉलमैन्स रिएजेंट में आप देखते हो एफईसीओ का होल फोर, टू निगेटिव है तो वहां पर नहीं, इसके अलावा जहां पर दो पॉजिटिव होंगे तो आप दो बार अटैक करेगा, ठीक है। तो यहां पर से आप अटैक कराते हो इसमें, और इसका कन्वर्जन कैसे होता है, कुछ इस तरह, ठीक है। मतलब यहां पे ईटा फोर हेप्टिसिटी आ जाती है, यहां पर एक हाइड्रोजन था ही, एक ये हाइड्रोजन आ जाएगा, यहां पर से कोबाल्ट और कुछ ये आ जाएगा।
ये हमारा ईटा फाइव में रहेगा, ये ईटा फाइव में रहेगा। और आपको पता है हेप्टिसिटी ही हमारे इलेक्ट्रॉन काउंट को बताती है, तो चार, यहां से पांच, यहां से नौ और यहां से ये। तो अभी भी ये कैसा है, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल को फॉलो कर रहा है। ये हमारा बी प्रोडक्ट है। अब इनके अकॉर्डिंग यहां पर से आंसर को मैच कर लो। सबसे पहले कह रहे हैं complex A is a diamagnetic in nature, ये जो है ये डायामैग्नेटिक है हमारे पास नेचर में। फिर है कॉम्प्लेक्स बी, मतलब ये जो है हमारे पास फेरोसिन जो है डायामैग्नेटिक है। तो ध्यान से देखिएगा, जब आप फेरोसिन पढ़ते हो ना, फेरोसिन की जो एमओटी होती है, फेरोसिन की या कह लो मेटेलोसिन्स की, ठीक है, मेटेलोसिन, ये तो क्या है, कोबाल्टोसिन है, मेटेलोसिन है। मेटेलोसिन में अगर आयरन है तो फेरोसिन, क्रोमियम है तो क्रोमोसिन, निकल है तो निकोलोसिन, कोबाल्ट है तो कोबाल्टोसिन। इसकी जो आप एनर्जी ऑर्डर ड्रॉ करते हो वो ऐसे कुछ ड्रॉ होती है, ठीक है, और यहां पे ये, ठीक है, इसको बोलते हो आप ई टू जी, इसको बोलते हो ए वन जी, और इसका नाम है ई वन जी और स्टार। ये एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होती है, ठीक है, ये एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल होती है। अब यहां पर से आपके पास जो ए वाला सिस्टम है उसमें कोबाल्ट कहां है, देखो इसका चार्ज होता है माइनस वन, इसका माइनस वन और कॉम्प्लेक्स के ऊपर प्लस वन ऑलरेडी है। तो यहां पर से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो एक्स प्लस में माइनस टू, मतलब माइनस वन वाले दो है तो यहाँ पे माइनस वन इंटू दो और is equals to plus one यहां पर है, तो x is equals to plus three यहां पर से देखने को मिल जाएगा। जैसे ही यहां पर से प्लस थ्री देखने को मिल जाएगा तो यहां पर से आप क्या करोगे, कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी लिख लोगे, कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट यहां पर से प्लस थ्री लिखोगे, और जैसे ही यहां पे प्लस थ्री होगा तो ये डी सिक्स टाइप का बन जाएगा, ठीक है, यहां पर डी सिक्स टाइप का बन जाएगा। उसके बाद हमसे डायामैग्नेटिक पूछा गया था, तो इसमें आप इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग कर लोगे तो यहां पर आंसर आएगा भाई। <clears throat> एक मिनट रुकना, <coughs> कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या यहां पर से? आई टू की रिएक्शन कराई गई है, आई टू की रिएक्शन के बाद हमारे पास प्रोडक्ट ए बना है, complex A is diamagnetic in nature, ठीक है, कॉम्प्लेक्स ए हमारे पास डायामैग्नेटिक होगा, ऐसा ये बोल रहे हैं। हम्म, कुछ गड़बड़ लग रहा है, होना तो ये कैसा होना चाहिए, डायामैग्नेटिक, यहाँ वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री, यहाँ फोर, यहाँ फाइव, यहाँ सिक्स, ठीक है, कुछ तो गड़बड़ हो रहा है कहीं यहाँ पर। कॉम्प्लेक्स ए इसकी तो बात नहीं कर रहे, ठीक है, यहां पे अगर आप इसकी बात करोगे तो ये तो सही हो जाएगा। Complex A follow eighteen electron rule, there is an electron in anti bonding orbital.
हम्म, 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 हम्म। यहां पर मुझे लग रहा है एक्साइटेशन हुआ होगा फिर, और क्या हो सकता है फिर। वैसे यहां पर तो ऐसा नहीं आएगा। यहां पर एक मिनट देखने दो भाई, मेटेलोसीन्स वाले पार्ट्स में देखना पड़ेगा इसको, प्लीज एक मिनट रुकना, सारे मैं बता दूंगा उसी में ही। हम्म, क्योंकि यहां पर तो इसमें नीचे आ जाएगा अगर प्लस थ्री में हो जाएगा। एक मिनट रुकना भैया, मेटेलोसीन्स कहाँ पढ़ाया है? ओके ये मिल गया, कोबाल्ट का सेवन में होता है तब पैरामैग्नेटिक होता है, ठीक है। यहां पर सेवन के लिए दिया गया है, लेकिन यहां पे डी सिक्स, यहां पर फिर ए का क्यों दिखाया गया है? Complex A is a diamagnetic in nature. वैसे देखिएगा यहां पर से इसको सही कर लीजिएगा, अगर मैं आपको बता देता हूं, ऐसे आप देखोगे ये आपकी किसकी है, इन किसी भी मेटल की वो है, ठीक है। जो आपके पास बुक में गिवन है वो आपका cobalt plus two, Fe plus two, M N plus two, nickel plus two, इन सब की होती है। यहां पर सबसे पहला इलेक्ट्रॉन भरते हो, दूसरा यहां पे भरते हो, तीसरा यहां पे भरते हो, फिर चौथा यहां पे भरते हो, पांचवा यहां पे भरते हो और छठवां यहां पे भरते हो। उसके बाद जब सेवेंथ इलेक्ट्रॉन आता है तब यहां पर एक्साइटेशन होती है, क्योंकि यहां इनके कंपैरिजन में ये गैप ज्यादा होता है, ठीक है। तो कोबाल्ट प्लस टू के लिए पूछता तो हमारा कैसा हो जाता है, यहाँ पे ये पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, मुझे लग रहा है उसी से रिलेटेड पूछा गया होगा, यहाँ पर ए नहीं होगा, ठीक है। एक अगर होगा तो फिर तो डायामैग्नेटिक हो जाएगा, इसको हटा लेना भाई, ठीक है, क्योंकि उसके नीचे ऑप्शन फिर मैच नहीं करेंगे। तो यहां पर complex is a diamagnetic in nature, मतलब हम मान लेते हैं ये इस वाले कॉम्प्लेक्स की बात कर रहे हैं, और अगर इसकी बात करेंगे तो ये कैसा है, पैरामैग्नेटिक है, जैसा कि मैंने वहां पे बता दिया है, तो ये गलत हो जाएगा। कॉम्प्लेक्स बी कंटेंस, इसी का ही नहीं किसी भी उसका देख लो, सिर्फ एक हमारे पास एमएन एक ऐसा केस होता है जो कि सॉलिड में पूछते हैं और गैस फेज या वेपर फेज में पूछते हैं। सॉलिड में क्या होता है, ये गैपिंग बहुत कम हो जाती है तो ये एक्साइटेशन ऑलरेडी हो जाता है, नहीं तो यहां पर कुछ ऐसे सिस्टम देखने को मिलता है। सॉरी एक मिनट, यहां पर से ये ऐसे, तो इसमें कैसा है, गैस फेज में ये गैप बहुत ज्यादा होता है तो कुछ एक अनपेयर्ड होता है, लेकिन जब सॉलिड के केस में देखते हैं तो ये गैस गैप बहुत कम है, तो यहां पर पांच के पांचों अनपेयर्ड हो जाते हैं। ये कैसे हो जाते हैं, पांच के पांचों अनपेयर्ड, यहां पर एक अनपेयर्ड, एन की वैल्यू यहां वन, एन की वैल्यू यहां पांच। उसके अलावा नॉर्मल सारे केस चलते हैं, ठीक है, और सारे नॉर्मल केस। फिर है complex B contain one ligand in eta four mode, मतलब बी वाला हमारा कहां पे है, ये है, और ईटा फोर मोड में है, तो यस ये स्टेटमेंट सही है। A has a smaller MC bond length than This complex. देखो अब यहां पर से क्या बात आ रही है, जो हमारे पास ए है has smaller MC bond length, जैसे अभी मैंने ए का बताया था। तो भाई देखो अगर कोबाल्ट प्लस थ्री में था ना तो नो डाउट यहां पर इसकी अरेंजमेंट कैसे हो जाएगी, यहां पर से, यहां पर से one two three four five six, मतलब ए वन जी, यहां पे आता है ई टू जी और ये होता है ई वन जी स्टार। तो यहां पर देखो सारे के सारे कहां है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में है। ऐसे भी जब आप यहां पर मेटालोसीन्स पढ़ते हो तो आपको लिखाया जाता है कि number of electron, number of electron, sorry यहां पर दो चीजें लिखाई जाती, पहला नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जिसके ज्यादा होते हैं वो डायरेक्टली रिलेशन होता है बॉन्ड लेंथ के, और जब ये दोनों चीजें सेम हो जाएं किसी के, मतलब मान लो निकल प्लस टू में भी दो अनपेयर है और क्रोमियम प्लस टू में भी दो अनपेयर है, एक तरह से मानना है अगर, है ना। उसके बाद सेकंड फैक्टर क्या करते हैं, number of electron in anti bonding molecular orbital is directly proportional to bond length. मतलब यहां पर जितने ज्यादा होंगे ऊपर वाले में ये ज्यादा बॉन्ड लेंथ रखेंगे, क्योंकि कहां है, एंटी बॉन्डिंग में। तो ध्यान से देखना इस केस में क्या है, सारे के सारे कहां है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। और अगर आप बोलोगे A has smaller bond length, तो यहां पर देखो ए में क्या है, यही तो ए है हमारा, यही तो हमारा ए है जिसमें डी सिक्स है। तो बिल्कुल सही बात है, जब स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा तो स्मॉलर बॉन्ड लेंथ होगी देन दिस कॉम्प्लेक्स. मतलब इसमें क्यों ऐसा कह रहे हैं, क्योंकि यहां पर we know that one unpaired electron है, पहली ही कंडीशन में इससे जीत रहा है। और अगर नहीं समझ में आ रहा तो ये समझ लो कि यहां पे क्या है, एंटी बॉन्डिंग में है, तो बॉन्ड लेंथ हमारी लंबी होगी, बॉन्ड वीक होगा। कई बार केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ चुके हो कि अगर बॉन्डिंग में इलेक्ट्रॉन जाता है तो बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ती है, बॉन्ड लेंथ कम होती है। और अगर एंटी बॉन्डिंग में जाता है तो बॉन्ड वीक होता है या बॉन्ड टूट जाता है और बॉन्ड लेंथ लंबी हो जाती है। ये सब आपको पता होगा। तो this statement is completely true. A has a larger MC bond length than eta five this. अब यहां पर सुनना क्या कह रहा है, A has larger bond length, मतलब यहां पर देखो ये सारे बॉन्डिंग में, तो यहां तो बॉन्ड स्ट्रेंथ स्ट्रांग होगी, बॉन्ड लेंथ तो छोटी होगी। गलत बात बोल रहा है तो यहां पर से टू और थ्री वाला हमारा ऑप्शन जो है वो मैच कर जाएगा। वो मैंने यहां पर थोड़ा एडिट इसलिए करवाया क्योंकि अगर आपका यहां पर से diamagnetic complex A is a diamagnetic, अगर यहां पे ए लिख देते तो, तो सही हो जाता, और सही हो जाता तो आपका ऑप्शन ना मैच होता कोई, ठीक है, इसलिए मैंने वहां थोड़ा एडिटिंग कराई है। चलिए इसका देखिएगा, एक रिएक्शन दी गई है आपके सामने, यहां पर है रिएक्शन ऑफ FeCO का whole five with Na2FeCO का whole five in THF gives a salt, एक सॉल्ट मिलता है एंड CO, मतलब एक कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज हो जाती है। The Raman spectrum of this, यहां पर है ET का होल फोर होगा, ये ER नहीं ET का होल फोर है, ठीक है। अमोनियम, जैसे आप अमोनियम पढ़ते हो नाइट्रोजन के साथ चार हाइड्रोजन जुड़ के, उसी तरह है इथाइल ग्रुप लगे हैं। Shows a uh, absorption at 160 this and the metal metal bond present in a molecule। देखो सबसे पहले तो आपको रिएक्शन करनी होती है, तो यहाँ पे सॉल्यूशन डाल के आप यहाँ पर क्या करोगे, रिएक्शन लगाओगे। यहाँ पे CO का होल फाइव आपके पास है और सामने Na2FeCO का होल फोर जो आपका है ना, इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे, FeCO का होल फोर और इसके ऊपर जो यहाँ पर सोडियम थे मैंने उन्हें हटा दिया, सोडियम तो पॉजिटिव होगा, इसके ऊपर क्या आएगा, निगेटिव आएगा। और ये रिएक्शन क्या है, मतलब ये कौन है, ये हमारा कॉलमैन्स रिएजेंट है। जैसे ही ऐसा होगा तो यहां पर से इसके ऊपर क्या होगी, यहां पर से इसकी रिएक्शन कराओगे, इसके यहां पर से निगेटिव चार्ज का अटैक कराओगे तो सीओ भाग जाएगा। तो यहां पर से Fe one two three four, ये क्या हो गए, यहां से सीओ लग गए इसके, ठीक है, इसके इसके बीच में यहाँ पे बॉन्ड बन गया, यहां से सीओ, यहां से सीओ, यहां से सीओ और ये सीओ, ठीक है। अब यहां पर से एक बार देखिएगा, यहां पर से क्या हुआ है, ये आपके सामने अगर आ गया है तो इनकी रिएक्शन में यहां पर से देखिएगा, यहां पर से दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, दो सोलह और यहां पर से आठ और आठ, ठीक है, सोलह और सोलह बत्तीस हो गए यहां से, और दो इसके आगे बत्तीस, दो चौंतीस हो गए। तो यहां तक ये होगा। इसके बाद क्या होगा, ठीक है, यहां पर से हमसे क्या पूछा था क्वेश्चन में, एब्जॉर्प्शन के लिए पूछा है द, अच्छा ओके ओके एक मिनट रुकना। यहां पर से इसने जो अटैक किया है, मतलब इनके बीच में यहाँ पे मेटल मेटल बॉन्ड तो फॉर्म हो गया है, ठीक है, और यहां पर जो चार्ज है, क्योंकि वो यहां पर न्यूट्रल स्पीसीज निकल रही है, न्यूट्रल स्पीसीज निकल रही है, तो अभी भी यहां पर टू निगेटिव मेंटेन रहेगा। कहोगे सर आपको कैसे पता यहां पे टू निगेटिव मेंटेन रहेगा, जरा ध्यान से देखिएगा। यहां पर से THF gives a salt Na2A, मतलब जो प्रोडक्ट बन रहा है इसके साथ में दो प्रोडक्ट में सोडियम चिपक जाएंगे, और सोडियम यहां पे चिपकने का मतलब है, मतलब Na प्लस का मतलब है यहां पे दो निगेटिव रहेंगे तभी तो ऐसा होगा। तो यहां पर आपको यह देखने को मिलेगा। और अब यहां पर से इसको कैलकुलेट करोगे तो देखो कितना हो गया, यहां पर से आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, और यहां से एक के लिए सत्रह और एक यहां से अट्ठारह। टोटल काउंट करोगे तो देखो दो, दो चार, दो छह, दो आठ, आठ की आठ, आठ दूनी सोलह और सोलह सोलह बत्तीस, बत्तीस दो चौंतीस और दो निगेटिव का ऐड कर लोगे तो यहां से क्या आ गया, छत्तीस इलेक्ट्रॉन काउंट कंप्लीट हो रहा है after metal metal bond formation. तो यहां नंबर ऑफ कितना आ जाएगा मेटल मेटल बॉन्ड, आंसर हो जाएगा वन। और जो आपका एब्जॉर्प्शन होता है ना, ये ये जो एब्जॉर्प्शन पीक है म्यू एम एम बॉन्ड की ही होती है। इन जनरल अगर आप देखते हो किसी भी ऑर्गेनिक मोइटी की इतनी कम नहीं होती है। किसी भी सीएच बॉन्ड के लिए जाओगे, जैसे सीसीएच सिंगल बॉन्ड का है, उसकी कितनी होती है, उनतीस सौ के आसपास होती है। सी डबल बॉन्ड सीएच वाले की, जैसे एल्कीन के ऊपर प्रेजेंट प्रोटॉन की देखोगे तो वो तीन हजार के आसपास देखने को मिलती है।
ठीक है, तो 3000 के आसपास देखने को मिलती है। और जैसे एल्काइन के ऊपर प्रोटॉन देखते हो तो वो 3300 के आसपास देखने को मिलते हैं। यही छोड़ दीजिए, अगर आप कार्बन कार्बन की भी स्ट्रेंथ देखते हैं तो वो 1200 के आसपास, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड की स्ट्रेंथ देखते हैं तो 1640 के आसपास, और कार्बन कार्बन की ट्रिपल बॉन्ड की देखते हैं तो वो 2250 सेंटीमीटर इनवर्स के आसपास आती है। कार्बन की ऑक्सीजन के साथ अगर सिंगल बॉन्ड मतलब डबल बॉन्ड देख रहे हो, जो कि ऑर्गेनिक में आप कीटोन जिसको बोलते हो, उसकी कहां आती है, वो 1715 सेंटीमीटर के आसपास आती है। लेकिन वही कार्बोनिल जब हमारा ऑर्गेनोमेटालिक्स में आता है, जहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड ट्रिपल बॉन्ड की फॉर्म में प्रेजेंट होता है, तो टर्मिनल पोजीशन पर रहता है या फ्री सीओ रहता है, तो उसे हम कितना 2143 से बोलते हैं। और अगर किसी टर्मिनल में मेटल के साथ जुड़ जाता है तो 2120 से लेके 1850 के आसपास उसकी वैल्यू आती है, ठीक है। और जितनी ज्यादा ब्रिजिंग बढ़ती उतनी ज्यादा वैल्यू कम होती है, आपने पढ़ रखा है। तो यहां पर इतनी जो कम वैल्यू आई किसकी है, म्यू सीओ, म्यू सीओ की नहीं, म्यू एमएम बॉन्ड की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following complex does not satisfy the 18 electron rule. बहुत आसान है, कैलकुलेशन आपकी फास्ट होनी चाहिए। ये इस तरह के क्वेश्चन सबको मार्क्स दिलाएंगे, बस खाली क्या प्रॉब्लम आएगी वहां पर, टाइम की प्रॉब्लम आएगी। देखिए यहां पर से ये सिक्स होता है, सबको पता है इसका, ये सिक्स है, ईटा सिक्स से जुड़ा है, ये भी सिक्स से जुड़ा है, टर्मिनल में है तो एक से है, टर्मिनल में है तो एक से, ब्रिजिंग में तीन से, ब्रिजिंग में तीन से, ये हमारा आठ होगा, ये आठ होगा। तो यहां पर एक के लिए देख लेते हैं, सिमेट्रिकल सबस्ट्रेट है, इसको तोड़ दोगे तो आठ तीन ग्यारह एक बारह बारह छह अट्ठारह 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 छत्तीस, मतलब यहां सबका एटीन इलेक्ट्रॉन रूल कंप्लीट है। तो ये तो आंसर नहीं हो सकता क्योंकि कहा डज नॉट सेटिस्फाई। यहां पर से देखोगे कोबाल्ट का खुद का कितना होता है, नौ होता है, उसके बाद कार्बोनिल का कितना होता है, दो होता है, यहां पर कार्बोनिल का कितना होता है दो, और टोटल कार्बोनिल यहां पर है तीन, तो यहां से कितना आ गया नौ छह, यहां से पंद्रह आ गया। उसके बाद यहां पर एक एक दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, दो में से यहां पर एक इलेक्ट्रॉन यहां से आएगा, दो में से एक इलेक्ट्रॉन यहां से आएगा, ठीक है, प्लस में वन, और उसी तरीके से दो में से एक इलेक्ट्रॉन का काउंट ये ऐड कर लोगे, ठीक है, तो कितना आ गया है 18 आ गया है। और जिन्हें इस तरह नहीं समझ में आ रहा है तो ओवरऑल इलेक्ट्रॉन काउंट काउंट कर लो, उसके बाद भी देखते तो आ जाता, बस इसका नहीं आएगा क्योंकि मेन ग्रुप के लिए आपका कौन सा यूज होता है, यहां पे लिख लेना, मेन ग्रुप एलिमेंट के लिए ऑक्टेट रूल बना हुआ है, और जो आप ऑर्गेनोमेटालिक्स में पढ़ते हो तो उसके लिए 18 इलेक्ट्रॉन रूल बना है। दोनों के बीच में शायद डिफरेंस तो मतलब आप सबको पता होगा, तभी केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, ठीक है, तो इन दोनों में डिफरेंस होता है। तो यहां पर से कार्बन है तो इसका 18 नहीं कंप्लीट है, इसका ऑक्टेट कंप्लीट है, इसका 18 कंप्लीट है, और इसका 18 कंप्लीट है, और इसका 18 कंप्लीट है। और ऑर्गेनोमेटालिक्स में फेनोमेना पढ़ते हो आइसोलोबल फ्रेगमेंट, जिसमें हमें बताया जाता है कि मेन ग्रुप का आठ वाला ऑर्गेनोमेटालिक्स के 18 वाले फ्रेगमेंट्स के साथ में होते हैं। ये एक बेसिक हाइपोथेसिस है, बट एक्चुअल में क्या होता है, उनकी फ्रंटियर मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल।
उनकी एनर्जी, उनका होमोलूमो और उनकी सिमेट्री वगैरह भी सारी चीजें सेम होनी चाहिए। लेकिन जनरली हम बस इतना बोल देते हैं इनका इलेक्ट्रॉन मैच हो जाए तो आंसर आ जाता है। यहां पर भी हमारा 18 इलेक्ट्रॉन फॉलो हो रहा तो ये आंसर नहीं होगा। अब यहां पर से थोड़ा ध्यान देने वाली बात थी, ये कैसे कंफ्यूजन आपको दिख रहा होगा। देखो सी एच थ्री तो ऑलवेज वन, सी एच थ्री तो ऑलवेज वन, इसके पास कोई चॉइस ही नहीं है। प्लेटिनम का ऑलवेज 10 होगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर मैं एक फ्रेगमेंट के लिए एक मिनट के लिए उठाता हूं प्लेटिनम को, तो यहां पर एक Cl से यहां से जुड़ा है, एक यहां पीछे वाले से जुड़ा है और एक ऊपर वाले से जुड़ा है। वन टू थ्री, तीन सी एच थ्री से जुड़ा है। देखिएगा अब हमने आपको क्या बताया था कि जब क्लोरीन कभी अगर पहले मेटल से जुड़ता है तो कौन से इलेक्ट्रॉन से जुड़ता है, अपने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से जुड़ता है। ये इसका इलेक्ट्रॉन काउंट कितना है, वन। लेकिन अगर यहां पर कोई हमारे पास दूसरा मेटल आ जाता रहा था तो उससे भी जुड़ रहा था, इससे दो इलेक्ट्रॉन होता है। तीसरा मेटल अगर आएगा तो यहां पर से फिर से ये क्या करेगा, मेटल से जुड़ेगा और यहां पर से दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो टोटल अगर तीन ब्रिजिंग में मेटल के फंसा हुआ है क्लोरीन तो उसका इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। वैसे इसके बाद तो वो खुद ही मर जाएगा, तीन में ही बड़ी दिक्कत होती है, बहुत कम ही एग्जाम्पल में, नहीं तो जनरली पांच में तो बहुत कम, जनरली एक या तीन में देखा जाता है। तो यहां पर अगर आप क्लोरीन को देखोगे तो एक क्लोरीन कितने मेटल से जुड़ा है, वन, एक किससे जुड़ा है, टू, एक किससे जुड़ा है, थ्री। अगर आप इस वाले क्लोरीन को देखोगे तो वन, ये देखोगे टू, ये देखोगे थ्री। दैट मींस यहां पे मैं क्या मान के चलता हूं, एक क्लोरीन पांच दे रहा होगा, एक क्लोरीन पांच दे रहा होगा। तो देखो एक जैसे ये क्लोरीन है तो मैं मानता हूं ये वाला क्लोरीन दो दो दो, मतलब यहां पे एक तरह दिमाग में थोड़ा तो सिमेट्री होगी कि चार प्लेटिनम है और चार क्लोरीन है। टोटल प्लेटिनम कितने हैं अगर आप देखोगे, चाहो तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन से निकाल लो, नहीं तो यहां पे देखो चार प्लेटिनम है और चार ही कितने हैं, चार ही सीएल है। एक सीएल कितना डोनेट कर रहा है खुद बताओ, एक सीएल कर रहा है पांच डोनेट और टोटल पांच इलेक्ट्रॉन, टोटल कितने हैं, चार हैं, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, बीस। अब इन बीस इलेक्ट्रॉन में प्लेटिनम कितने हैं, चार, तो एक प्लेटिनम को कितने मिलेंगे, चार से डिवाइड कर लो, देखो आ गया पांच। तो दैट मींस यहां पर से टोटल सीएल के कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे होंगे, पांच। ये मैंने आपको लेंदी, हो सकता है किसी को नहीं समझ में आया हो तो हटा देना, नहीं जिनको समझ में आ गया है तो अच्छी बात नहीं, ये तो लिखा रहने देते हैं। देखो जिन्हें नहीं समझ में आया उनके लिए मैं सबसे और आसान मेथड बता देता हूं, वो लेंदी है, मुझे पता है बहुत सारे लोग हैं लेंदी ज्यादा पसंद होगा उन्हें। तो देखो यहां पर से क्या है, सीधा मैं प्लेटिनम के लिए लिखता हूं क्योंकि चार प्लेटिनम है तो सीधा चालीस इलेक्ट्रॉन हो गए। यहां पर से सी एच थ्री के एक एक होता है तो तीन, तीन तीन छह, तीन नौ और तीन बारह, यहां से कितने आ गए, बारह आ गए, किसकी वजह से, सी एच थ्री की वजह से। एक क्लोरीन कितना दे रहा है, पांच दे रहा है, तो पांच पांच दस, पांच तिहाई पंद्रह, पांच चौको बीस, तो यहां से सीएल के टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, बीस। अब इनको काउंट कर लो, चालीस बीस साठ बीस और यहां से आ गया बहत्तर, बहत्तर आ गया है यहां पर से टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन। अब आपको पता है एक के लिए कैलकुलेट करना है टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो कितना आ गया, अट्ठारह आ गया।
बस हो गया खेल खत्म, चाहे आप ऐसे ही कर लेते हैं। बस इसमें ज्यादा लेंदी था वो एक, मतलब आप जब क्वेश्चंस लगाते हो तो देख लेते हो तो पता चल जाता है। इसे क्या कहते हो, सीपी स्टार, इसका होता है पांच, सी एस थ्री टर्मिनल पे हो चाहे bridging always one, C S three bridging हो चाहे टर्मिनल हो ऑलवेज वन, यहां पर से एक और इसका पांच, इसका एक, और मेटल मेटल बॉन्ड का दो, और यहां क्रोमियम है सिक्स्थ ग्रुप से तो यहां से छह, यहां से छह, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन छह की छह, छह दूनी बारह, बारह और पांच पांच दस हो गए, यहां से बाईस, बाईस और दो चौबीस, चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, यहां से कितना आ रहा है अट्ठाईस आ रहा है, ठीक है। कुछ कम ज्यादा आ रहा है क्या, फिर से देख लेते हैं, पांच एक छह, छह और छह बारह, बारह दो बारह, बारह और चार सोलह, सोलह और छह, सोलह छह बाईस, सोलह सॉरी सोलह छह, यहां से बाईस और बाईस और छह, यहां से कितना हो गया अट्ठाईस, तो यहां से टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है अट्ठाईस, एक के लिए कितना आ जाएगा चौदह, ठीक है, एक के लिए चौदह आ जाएगा। तो ये हमारा आंसर गलत नहीं, मतलब यही हमारा आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें पूछा था which will not follow eighteen electron rule. Next question जल्दी से करना, आसान है। यहां पर टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, number of metal metal bond in these complexes, तो यहां पर से eta five CP molybdenum CO का होल ट्वाइस और यहां से दो, ठीक है। टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात करोगे तो यहां से सीपी का कितना होता है पांच होता है, प्लस मॉलिब्डेनम का क्रोमियम ग्रुप से है तो यहां पर से कितना होगा छह, कोबा कार्बोनिल का दो होता है, टोटल दो है, और इन ओवरऑल का भी दो करना है, ठीक है। छह पांच ग्यारह, ग्यारह और चार, ग्यारह और चार सत्रह हो गए, और सत्रह दूनी चौंतीस यहां से आ जाएगा। अरे कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या, ग्यारह छह पांच ग्यारह, ग्यारह और ग्यारह चार पंद्रह आएगा यहां से, पंद्रह और इंटू दो, तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन पहले के लिए कितने आ गए थर्टी, तो आधा आंसर तो पहले ही सॉल्व हो गया, ठीक है। और आपको पता है कि दो के लिए टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने चाहिए छत्तीस, तो मैं छत्तीस नहीं है, कितने इलेक्ट्रॉन कम है छह, तो मेटल मेटल बॉन्ड कितने कम होंगे तीन, तो सीधा यहां से मेटल मेटल बॉन्ड भी आ जाएंगे। ऑब्वियस सी बात है, ये चीज समझ में आ जाएगी। यहां से पूछा था तो तीस के साथ तीन वाला पेयर हो सकता है, ये कभी नहीं हो सकता है, और ये तीन आ, मतलब ये वाले हो सकते थे। सेकंड ऑप्शन में आ जाओ, यहां पर दिया गया है ईटा फोर एफ के साथ में, तो यहां पर ईटा फोर का मतलब होता है फोर इलेक्ट्रॉन, एफ का मतलब होता है आठ, सीओ का होता है दो, और तीन से मल्टीप्लाई और ओवरऑल को फिर से दो से मल्टीप्लाई करना। चार दो चार आठ चार बारह, बारह और छह, बारह और छह अट्ठारह यहां से आ रहा होगा, ठीक है। ये आ गया अट्ठारह और अट्ठारह दूनी छत्तीस, तो यहां से हमारा आ गया छत्तीस। अब यहां से मेटल मेटल बॉन्ड कितने होंगे, क्योंकि दो के लिए अट्ठारह ही चाहिए होते हैं, ठीक है, अट्ठारह ही चाहिए होते हैं, तो यहाँ छत्तीस हो गए और छत्तीस ही है, तो यहाँ पर मेटल मेटल बॉन्ड कितने हो जाएंगे, ये तो हमारा टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन आ गया, ठीक है, ये हमारा टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन आ गया और मेटल मेटल बॉन्ड यहां से जीरो आएगा। हम्म Metal metal bond is equals to zero. अब कोई कहेगा कि सर ये डाइमर फिर एग्जिस्ट कैसे करेगा, जब मेटल मेटल बॉन्ड जीरो हो गए तो पहले तो आंसर देख लो किसके साथ मैच करेगा, 36 और इसके साथ मैच करेगा, ये सब कट जाएंगे। अब कई बच्चे सोचेंगे सर ये एग्जिस्टेंस कैसी होगी, तो ध्यान से देखो यहां पर एफ ई गिवन है, यहां पर भी एफ ई गिवन है, यहां पर से ये हम मान लेते हैं साइक्लोब्यूटाडाइन है, ये साइक्लोब्यूटाडाइन है, या इसको और बेटर तरीके से समझो, यहां पर एफ ई है, यहां पर से कुछ ऐसे और यहां पर से साइक्लोब्यूटाडाइन की ये कुछ ऐसे। उसके बाद यहाँ कार्बोनिल कितने दिए गए थे, तीन दिए गए थे, तो यहां पर एक, यहां पर से दो और यहां पर से तीन कार्बोनिल। कुछ ऐसी एग्जिस्टेंस रही होगी, हमें क्या पता, बस यहां पर क्या है ओवरऑल मेटल मेटल बॉन्ड नहीं है, ये कंफर्म हो गया, ठीक है। और हमसे जो आंसर पूछा गया था तो डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the number of clusters having closo type structure. इससे आसान तो क्वेश्चन ही नहीं हो सकता है। क्लोजो नीडो निकालने में किसे मजा नहीं आती है, बिल्कुल बेसिक होता है, लेकिन कई बार ध्यान से सुनना, गलतियां आपसे वही होती हैं जितना आसान क्वेश्चन आपको दिख रहा होता है। That means यहां पर देखोगे नंबर ऑफ क्लस्टर्स, तो इस तरह के हम लोग कौन से उनसे फॉर्मूले से सेव करते हैं, वेड मिंगो रूल या वेड का एक्सटेंडेड कार्बोनिल के लिए लगाते हैं, एक्सटेंडेड वेड रूल उसी को ही कहते हैं। तो n plus x is equals to T V E minus बारह एन अपॉन टू, ये हमारा वेड रूल या extended Wade rule for carbonyls. Actual में वेड रूल किसके लिए आया था, बोरोन्स के लिए। बोरोन फैमिली से रिलेटेड जो भी कॉम्प्लेक्स थे उनकी जियोमेट्री स्ट्रक्चर्स बताने के लिए काम आता था। फिर उसी को ही मिंगो ने किसके ऊपर अप्लाई कर दिया, क्लस्टर्स के ऊपर या कार्बोनिल क्लस्टर्स के ऊपर, इसीलिए उसे वेड मिंगो रूल या एक्सटेंडेड वेड रूल कहते हैं। अब यहां पर से हर बार में एन की वैल्यू क्या होती है आपको पता है, नंबर ऑफ मेटल्स होते हैं, ठीक है, नंबर ऑफ मेटल होते हैं। उसके बाद यहां से ही जो x की वैल्यू आएगी, x की वैल्यू अगर हमारी वन आती है, टू आती है, यहां पर से लिख लेना x की वैल्यू वन के लिए क्या होगा, वन टू थ्री जीरो वन और फोर। इसके लिए देखो जब भी x की वैल्यू कितनी आएगी, वन आएगी, तो ये क्या कहलाएगा, क्लोजो। इसके नीचे आपका नीडो, इसके नीचे आपका अरेक्नो, ये अरेक्नो, और उसके बाद आपका हाइपो, ठीक है। उसके बाद पांच पे क्लाडो, ठीक है। यहां पर क्या आएगा, हाइपर क्लोजो, हाइपर क्लोजो। इसके ऊपर क्या आता है, ये माइनस वन है, ये माइनस वन है, तो ये होता है सुपर क्लोजो, सुपर क्लोजो। तो ये क्या है, जियोमेट्रीज है, ये जियोमेट्रीज है। जब आप निकालते हो x की वैल्यू, अब इसमें से फटाफट, अब तो सब कुछ बता दिया है, खाली put the value get the answer. यहां से आपको क्या पता होना चाहिए, टीवीई, टीवीई इसका इरिडियम का देखिए इन्हीं के नीचे निकाल लो तो नौ न चौको छत्तीस, छत्तीस यहां से आ गया, दो बारह, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस यहां से आ गया, तो मुझे यहां से सिक्सटी दिख रहा है इसका टीवी, ठीक है। इसके लिए निकालोगे तो नछा की चौवन, चौवन हो गया, प्लस में कार्बोनिल का दो होता है सोलह, तो सोलह दूनी बत्तीस, यहां से कितना आ गया एट्टी सिक्स मुझे दिख रहा है। इसके बाद यहां पे आ जाओगे, इसका होता है आ, फिर रोटेशन आयरन ग्रुप का है तो आठ आठ छंग अड़तालीस यहां से खुद का हो गया है, यहां से सीओ का दो होता है और अठारह अठारह दूनी छत्तीस और साथ में ऊपर का दो, इसका एडिशन होगा निगेटिव चार्ज का, तो ये कितना हो गया, यहां पर से इसका हो गया पचास, पचास और छत्तीस, फिर से इसका कितना हो गया छियासी हो गया है। उसके बाद यहां पर से देखोगे तो इसका है रुथेनियम है, आयरन ग्रुप का ही है, फिर रुथेनियम, ठीक है, आयरन ग्रुप का है, तो यहां से कितना हो जाएगा आठ आठ पांच चालीस हो जाएगा। और यहां पर इनकैप्सुलेशंस में जब कार्बन वगैरह प्रेजेंट हो, नाइट्रोजन प्रेजेंट हो, तो उनकी फुल फ्लेज वैलेंसी जितनी हो उसको लेते हैं। अगर यहां पर इनकैप्सुलेटेड क्या, क्योंकि ये क्लस्टर्स वगैरह पड़ रहे हैं, इनके बीच में इनको बोलते हैं इंटरस्टिशियल साइट। यहां पे हमारे मेटल्स प्रेजेंट होते हैं, इन इंटरस्टिशियल साइट में कोई भी element carbon, nitrogen, oxygen, phosphorus, hydrogen कोई भी प्रेजेंट होंगे, इनकी मैक्सिमम वैलेंसी को एज ए इलेक्ट्रॉन डोनेशन या वहां पर उनका इलेक्ट्रॉन काउंट की तरह कंसीडर करते हैं। तो यहां पे फोर हो जाएगा, सीओ का खुद का दो होता है, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, तो यहां से कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर दो चौहत्तर और यहां से छिहत्तर हो जाएगा। यहां सोलह दूनी बत्तीस, चालीस ओके, सत्तर दो बहत्तर, छिहत्तर हो गया। ओके, ये देखने को मिल गया। अब फटाफट यहां पर वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। मैं पहले के लिए कैलकुलेट करने जा रहा हूं, एन की वैल्यू कितनी है चार प्लस एक्स। देखो लंदी सा क्वेश्चन है, हलवा क्वेश्चन है, बस लेंदी, बड़चौक अड़तालीस, यहाँ पे अड़तालीस बटे दो, ठीक है। यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी, देखो यहाँ से बारह, बारह बटे दो, छह, छह x की वैल्यू यहाँ से आ गई दो, ठीक है। आप कैलकुलेट कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहां से बचा होगा बारह, बारह में दो काटा तो बचा छह, छह इधर चार उधर गया, सिक्स माइनस फोर आंसर आ गया टू, और टू के करस्पॉन्डिंग क्या है, नीडो है, ठीक है, क्या है, नीडो है। चलिए सेकंड के लिए पूछते हैं, सेकंड के लिए बता दीजिए फटाफट। सेकंड में हमारे पास ये है, एन की वैल्यू सिक्स है, तो six plus x is equals to TV कितना है एट्टी सिक्स है, होना कितना चाहिए बारह एन, मतलब बारह छंग बहत्तर होना चाहिए था, यहां से बहत्तर अपॉन दो, ठीक है। सब्सट्रैक्ट करोगे तो आंसर देखो कितना आएगा, यहां से सब्सट्रैक्ट करोगे तो चौदह, चौदह बटे दो, तो चौदह बटे दो मतलब आंसर आएगा सात, और x की वैल्यू उधर रखोगे तो सात माइनस एक, x की वैल्यू वन आ गई, x की वैल्यू वन आती तो उसे हम क्या कहते हैं, क्लोजो कहते हैं। इधर देख लो लिखा भी दिया है, तो ये हमारे पास क्लोजो आ गया है। चलिए थर्ड क्वेश्चन आप देख लो। थर्ड क्वेश्चन में क्या है, ऑस्मियम के साथ में दिया है, मतलब मेटल फिर से यहाँ पे प्लस है। देखो यार फिर से एग्जैक्टली सेम चीज है, कुछ तो इसमें चेंज ही नहीं है। एक्स की वैल्यू भी यहाँ पर ये है, टोटल बैलेंस छियासी माइनस बहत्तर होने चाहिए थे, और उसके बाद अपॉन में टू, यहां से फिर से एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी, और ये भी कैसा होगा, ये भी आपके सामने क्लोजो आंसर होगा।
ये भी कैसा होगा, क्लोजो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ फोर्थ नंबर का ऑप्शन सॉल्व कर लो। यहाँ पर क्या दिया गया, ये दिया गया है, मतलब फाइव प्लस एक्स आ जाएगा is equals to total valence electron यहाँ पे छिहत्तर है, माइनस बारह पंचे साठ होने चाहिए थे, अपॉन में दो, तो यहाँ पर से एक्स की वैल्यू कितनी आ गई देखो, यहाँ से माइनस करोगे सोलह, सोलह बटे दो, सोलह बटे दो आठ आएगा, आठ माइनस पांच करोगे तो यहाँ से वैल्यू तीन आ जाएगी, और तीन के करस्पॉन्डिंग आपका एरेक्नो है, तीन के करस्पॉन्डिंग क्या है यहाँ पर एरेक्नो है। और क्वेश्चन क्या पूछा गया है, सबकी जियोमेट्री आपने स्ट्रक्चर्स निकाल लिए हैं। पूछा गया था the number of cluster having closo type of structure, तो कितने हैं, ये तो अराक्नो है, ये हमारा क्लोजो है और ये क्लोजो है, ये कैसा है, नीडो है। तो यहां पर से आंसर कितना हो जाएगा, दो। एनईटी टाइप का है या नंबर्स में लिखाया गया तो दो हो जाएगा, ठीक है। यहां पर देखिएगा बेस्ट क्वेश्चन आपका आ गया है, इसमें क्या पूछा गया है, the structure of these complexes. तो यहां पर से फटाफट इनका इलेक्ट्रॉन काउंट निकाल लो। सबसे पहले सीओ का 15 है, ठीक है, यहां पर से इनका 15 जैसे ही लिखा ये, और यहां पर है OS के साथ में 5, CO के साथ में यहां पर से 16। अब फटाफट देखो आयरन ग्रुप का है तो यहां से आठ पांच चालीस, चालीस प्लस कार्बोनिल दूनी तीस, ये हमारा कितना आ गया, सत्तर आ गया है, ठीक है, बिल्कुल यही तो लिखा। अच्छा यहां पर आगे भाई कार्बन है, कार्बन भी है तो यहाँ पे चार भी तो जोड़ोगे, कार्बन भी है तो चार जोड़ोगे, जैसे ही जोड़ोगे तो यहाँ चौहत्तर आ जाएगा, ठीक है, ये हमारा चौहत्तर आ गया है। और उसके बाद इसका इलेक्ट्रॉन काउंट निकालोगे तो यहाँ पे आठ पांच चालीस हो जाएगा, प्लस में सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, तो यहाँ से बहत्तर आ जाएगा। अब देखो जिन्हें नहीं याद है तो ठीक है, नहीं तो उनके लिए बता देता हूं, नहीं तो आपको ये याद होना चाहिए कि बहत्तर के करस्पॉन्डिंग जो जियोमेट्री आती है वो क्या आती है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल आती है, ठीक है, ये ट्राइगोनल बाई पिरामिडल आती है। और चौहत्तर के करस्पॉन्डिंग स्क्वायर पिरामिडल जियोमेट्री हमारी देखने को मिलती है। तो यहां पर से अब आपका जो आंसर हो पहले वो लगा दो, और उसके बाद यहां पर मैं आपको बता देता हूं ऐसा क्यों है, ठीक है। देखिएगा स्क्वायर पिरामिडल एंड टीबीपी कहां दिया है, आपका ये वाला दिया है, तो ये सब ऑप्शन कट जाएंगे। अब कहोगे सर आपको कैसे पता है, तो सुन लेना, एक मेटल के लिए क्या होता है, 18 इलेक्ट्रॉन रूल फॉलो होना चाहिए, दो मेटल के लिए क्या होना चाहिए, वहां पर चौंतीस इलेक्ट्रॉन रूल फॉलो होना चाहिए, और तीन मेटल के लिए दो कंडीशन होती है, एक साइक्लिक होता है, एक साइक्लिक होता है, एक एसाइक्लिक होता है, ठीक है। तो साइक्लिक के लिए आपका 48 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, हम्म, और एसाइक्लिक के लिए 50 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। उसके बाद आती है यहां पर चार मेटल अगर प्रेजेंट है, जैसे अभी पीछे इरिडियम वाला एग्जांपल था, तो यहां पर से चार में तीन पॉसिबिलिटी बनती है, 60 इलेक्ट्रॉन, बासठ इलेक्ट्रॉन, चौसठ इलेक्ट्रॉन। तो 60 वाला जैसे इरिडियम फोर सीओ का होल बारह, पीछे वाला एग्जांपल है ये वाला, इसी की बात कर रहा हूं। तो इसको हम सबसे पहले कहते हैं कि ये कैसा है, ये हमारा स्क्वायर प्लेनर है, सॉरी ये हमारा टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर है। कैसा है, टेट्राहेड्रॉन, इसकी जियोमेट्री रहेगी, ठीक है। उसके बाद अगर जैसे ही आप यहां पर से दो निकालते हो, इलेक्ट्रॉन बढ़ा देते हो, तो इसे कहते हो बटरफ्लाई शेप।
और जैसे ही दो और इलेक्ट्रॉन हटा देते हो तो इसे क्या कहते हो, स्क्वायर प्लेनर शेप में कन्वर्ट हो जाता है। सिमिलरली यहाँ पर हम फाइव मेटल की बात करते हैं तो यहाँ पर दो जियोमेट्री पॉसिबल होती है, एक बहत्तर नंबर की इलेक्ट्रॉन काउंट के करस्पॉन्डिंग और एक चौहत्तर नंबर इलेक्ट्रॉन काउंट के करस्पॉन्डिंग। बहत्तर के करस्पॉन्डिंग जो आप देखते हो तो इसे कहते हो टीबीपी, और चौहत्तर के करस्पॉन्डिंग जो आप बात करते हो तो वो होता है स्क्वायर पिरामिडल। इसीलिए मैंने यहाँ पर ये वैल्यूज लिखवा दी थी। तो ये आपका रिवीजन के लिए भी है कि अगर आपको समझना है तो ये देख सकते हो। अब अगर आप ऑक्टाहेड्रल की बात करते हो तो ऑक्टाहेड्रल में आपका मतलब छियासी सिक्स मेटल के साथ चौरासी हमारा पॉसिबल होता है, लिख लेना चौरासी पॉसिबल होता है, छियासी लिख लो यार, मैं बता ही देता हूं, यहां पर से लिख लेना। सिक्स्थ वाले मेटल, छह मेटल के साथ तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है, नाइंटी इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, छियासी इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, या यहां पर चौरासी इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। तो चौरासी इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं कैप्ड टीबीपी, ठीक है, इसे कैप्ड टीबीपी कहते हैं, या इसी को ही बाई कैप्ड टेट्राहेड्रल कहते हैं, बाई कैप्ड टेट्राहेड्रल भी इसी को कहते हैं। छियासी होता है तो इसे ऑक्टाहेड्रल कहते हैं, और 90 अगर होते हैं तो इन्हें हम क्या कहते हैं यहां पर trigonal, trigonal prismatic, trigonal prismatic, trigonal prismatic एक जियोमेट्री होती है, उसी के करस्पॉन्डिंग ये। तो ये छह मेटल का बता दिया और इससे ज्यादा आपके सिलेबस में ही नहीं है और ना ही आएगा, ठीक है। तो यहां पर इनके करस्पॉन्डिंग अगर आपको इलेक्ट्रॉन कर इलेक्ट्रॉन काउंट के करस्पॉन्डिंग जियोमेट्री याद होती तो ये सब करने की जरूरत नहीं, जैसे मैंने पहले लगाया इसी तरह आप भी लगा सकते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर क्या है, जिंटल आयन। देखिए जिंटल आयन से रिगार्डिंग पूछा गया है, जब भी आपके मेन ग्रुप के आयंस के फॉर्म में सिर्फ और सिर्फ एलिमेंट हो और उनकी अरेंजमेंट के बिहाफ पर उनका स्ट्रक्चर पूछा जाए, उन्हें जिंटल आयंस कहते हैं। यहां पर पूछा गया है which don't have nido structure, तो ये हम कैसे निकालें। देखिए इसके बहुत टीचर, बहुत सारे मतलब अध्यापक क्या करते हैं, आप फॉर्मूला बताएंगे, फॉर्मूले से बढ़िया है आपको आइसोलोबल फ्रेगमेंट आते होंगे, अगर वो आते हैं तो उसी की ही हमें रिक्वायरमेंट है। जैसे यहां पर हमें जितना याद करना है इस क्वेश्चन के लिए वो क्या है, कार्बन, सिलिकॉन, काशी, गए, शंकर, पार्वती, ठीक है। यहां से इससे पीछे क्या होता है, बोरॉन, बैंगन, आलू, गाजर, इन थैला, ठीक है। उसके बाद काशी, नाइट्रोजन, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, सब बिके, ठीक है। उसके बाद आता है ऑक्सीजन, ओ, शशि, टीपो, ठीक है, ये रहा, ये आपको देखने को मिलता है। इसके करस्पॉन्डिंग तीन इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन, पांच इलेक्ट्रॉन, छह इलेक्ट्रॉन। बस जिसको ये याद है भाई, ये क्वेश्चन हवा में आया से ही दे, देख के कर देगा। देखो यहाँ पे पीबी का लिए बोला गया, हाँ अगर इतना पता है तो इसके साथ में ये तो पता ही होगा कि जब हम लोग बात करते हैं बी एन एच एन की, यहां पर बी एन H N, ठीक है, B N H N two negative जो होता है क्लोजो होता है, ये तो यार सबको याद होगा। और अगर इसी यूनिट के ऊपर यहां पर हम लोग फोर निगेटिव लगा देते हैं तो ये नीडो होता है, और अगर इसी यूनिट के ऊपर हम छह निगेटिव लगा देते हैं तो अरेक्नो होता है, और and so on and so on ऊपर भी जाता है। अब देखो यहां पर से हमारे पास पीबी दिया गया है, पीबी किस ग्रुप से है, कार्बन ग्रुप से है, और कार्बन का आइसोलोबल फ्रेगमेंट क्या होता है, बी एच यूनिट होता है, ठीक है। उसके बाद हम अगर नाइट्रोजन के आइसोलोबल फ्रेगमेंट की बात करेंगे तो क्या होता है, बी एच टू यूनिट होती है। ऑक्सीजन के फ्रेगमेंट की बात करोगे तो वहां पे बी एच थ्री यूनिट होती है। बस इतने ही आपके आएंगे और कुछ आएगा भी नहीं। अब देखो यहां पर सबसे पहले क्या है, यहां पर से कार्बन ये दिया गया है, तो क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं बी एच के होल फाइव और यहां पर से टू निगेटिव, यस लिख सकते हो। तो यहां पे ओपन कर लो बी फाइव एच फाइव और टू निगेटिव, और B five H five two negative मतलब बी एन एच एन की फॉर्म में आ गया, ये तो अपने आप ही बी एन एच एन की फॉर्म में आ गया। तो ये और वो भी कैसे है, टू निगेटिव है तो ये क्लोजो हो जाएगा। सेकंड स्ट्रक्चर अगर आपको निकालनी है तो क्या है, एसबी। एसबी किस ग्रुप से आ रहा है, देखो ने, मतलब नाइट्रोजन फैमिली से, वैलेंस इलेक्ट्रॉन फाइव है, फाइव के करस्पॉन्डिंग बी एच टू होता है, तो यहां से बी एच टू ये हो गया। टोटल कितने हैं, चार, चार के ऊपर में यहां पर आप टू निगेटिव लगा दोगे तो कितना हो जाएगा, देखो B four H eight two negative, लेकिन इसे हमको किसमें कन्वर्ट करना होता है, बी एन एच एन में, तो बी फोर एच फोर और प्रोटॉन यहां से रिलीज कर दो। कितने, चार प्रोटॉन हटाओगे, चार प्रोटॉन हटाओगे तो इसके ऊपर निगेटिव कितने आएंगे, दो निगेटिव तो पहले से थे, चार निगेटिव और आएंगे तो यहां से छह निगेटिव हो जाएंगे। और अभी मैंने बताया कि अगर छह निगेटिव हो जाते हैं तो वो क्या होता है, आपका अरैक्नो स्ट्रक्चर होता है, ना कि नीडो। नीडो के लिए हमें चार चाहिए, तो ये अराक्नो हो गया, ये क्लोजो था। यहां पर थर्ड नंबर की अगर हम बात करते हैं क्या दिया गया था, एसएन दिया गया था। तो देखो एसएन का है, फिर से कार्बन फैमिली का है, तो कार्बन के ऊपर यहां पर चार, तो देखना अभी मैं बता ही देता हूं, कार्बन वाले को किससे रिप्लेस करेंगे, बीएच से, और बीएच का होल नाइन यहां पर क्या करेंगे, फोर निगेटिव, अगले स्टेज में से करेंगे बी नाइन एच नाइन और फोर निगेटिव। तो ये कैसा दिख रहा है, ये थोड़ा थोड़ा नीडो टाइप का दिख रहा है, तो इसको हम नीडो मार्क कर देंगे। फिर हमारे पास लास्ट जो बचा है यहाँ पर फिफ्थ सॉरी फोर्थ नंबर पे, वो क्या बचा है, बिस्मथ का फाइव है। बिस्मथ कहां पे गया आपका, ये नाइट्रोजन फैमिली से है, तो इसको हम करेंगे बी एच टू का होल फाइव, और इसके ऊपर क्या है, यहां पर तीन पॉजिटिव है, थोड़ा ध्यान से देखना, पॉजिटिव निगेटिव में गलती हो सकती है। तो यहां पर से क्या हो जाएगा, बी फाइव एच टेन, और इसके ऊपर यहां पर से थ्री पॉजिटिव है। फिर इसको बी एन एच एन की फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो बी फाइव एच फाइव, और जितने प्रोटॉन एक्स्ट्रा हो गए वो प्रोटॉन की फॉर्म में रिलीज कर दो। तो यहां पांच थे, पांच ही बचे, पांच को रिलीज करेंगे तो यहां पर से पांच एच प्लस आ जाएगा। तो यहां पर से तीन पॉजिटिव तो ऑलरेडी पहले से प्रेजेंट है, और इसकी वजह से निगेटिव कितने आए हैं, पांच, तो इसको काट दोगे तो ओवरऑल क्या बन जाएगा, यहां पर से बी फाइव H five two negative, और जब भी बी एन एच एन के ऊपर टू निगेटिव होता है तो उसे क्लोजो कहते हैं। यहां पर हमसे पूछा क्या गया था, which of the following ionic cluster does not have nido structure. Nido structure किसका नहीं है, तो यहां पर इसका which of the following ionic cluster do not have a MSQ type का जैसे क्वेश्चन होता है उस हिसाब से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहां पर से नीडो नहीं है तो इसका तो क्लोजो है, ठीक है, इसका क्या है अरैक्नो है, और इसका क्या है बिस्मथ का भी क्लोजो है। तो ये आपके सामने आंसर था। चलिए फटाफट बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पे क्या है। ये देखिएगा, एक बहुत ही अच्छी ऑर्गेनोमेटालिक्स की रिएक्शन मैकेनिज्म पार्ट से है। जैसे ट्रांसमेटलेशन टाइप की रिएक्शंस पढ़ते हो उसी टाइप का है। यहाँ पे एक तरह से हेलोजन एक्सचेंज रिएक्शन जैसे पढ़ते हो उसी टाइप का है। जैसे समझना आप समझिए। अगर आपको यहां पर से इसकी रिएक्शन करानी थी सी एच थ्री का होल थ्राइज एस एन, यहां पे आपके पास ऑर्गेनिक मोइटी लिंक है कुछ ऐसे एलाइल फ्रेगमेंट टाइप का कॉन्जुगेटेड, और यहां पर है एम एन, एम एन के साथ में है सी ओ फाइव और यहां पर बी आर. जैसे ही इनकी आप रिएक्शन कराते हो तो देखिएगा यहां पर से ये वाला बी आर फ्रेगमेंट इसको एक्सचेंज कर लेगा और यहां से एम एन सी ओ का होल फाइव जो था वो तो है ही, और उसके साथ में यहां पर से क्या है ये फ्रेगमेंट जुड़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में वो आपका ये वाला मतलब बी आर और इसके साथ में एस एन आसानी से निकल जाएगा, स्ट्रॉन्ग टेंडेंसी होती है। The complex obeys the eighteen electron rule and no metal metal bond has been found and also a colorless gas is evolved. जब भी कभी भी ऑर्गेनोमेटालिक्स में कलरलेस गैस इवॉल्व होने की बात होगी तो भी सीओ होगा, कहीं पर एच न्यू डाल के कुछ गैस रिलीज हो रही होगी तो भी सीओ होगा, और अगर आपसे कहा जाता है कहीं पे हीट डाल के कुछ गैस रिलीज हो रही तो भी वहां पर सीओ होगा, या सीधा सीधा लिख दे डीकार्बोनाइलेशन हो रहा है तो भी वहां पर सीओ का रिलीज होगा। अब देखो ऐसा होगा कैसे, यहां पर ये तो था, उसके अगले स्टेज में हमें हीट दी गई है। जैसे ही हीट दी जाती है तो ध्यान से देखना क्या होगा, ये कैसे कन्वर्ट होगा अपने एम एन सी ओ के होल फोर वाले में, और यहां पर ये कन्वर्ट हो जाएगा ईटा थ्री में, और साथ में इसके अभी भी ये कुछ ऐसे प्रेजेंट होगा। मतलब ये पहले किसमें कन्वर्ट हुआ है, ईटा थ्री में। इसकी फर्दर यहां पे हीटिंग होगी तो ये फिर से आइसोमेराइज हो जाएगा और यहां पर से सीओ का होल थ्राइज हो जाएगा, एमएन यहां पर सेंटर में रहेगा। उसके अलावा यहां से इसकी हैप्टिसिटी कितनी आ जाएगी, पांच आ जाएगी, और ये स्टेबल एट्टीन इलेक्ट्रॉन रूल कॉम्प्लेक्स को फॉलो भी कर रहा होगा। देख लेना यहां पर से कितना आता है आप बताओ फटाफट। इसका आता है दो और टोटल कितने हैं, तीन है, तो मतलब इनमें इनके लिए कितना लिख देता हूं, छह। ये छह है, ये खुद सात है और ये पांच है, तो सात पांच बारह, बारह छह अट्ठारह, तो ये एट्टीन इलेक्ट्रॉन रूल कंप्लीट हो रहा है। प्लस में यहां पर सीओ गैस जो है वो बोल रहा है सीओ यहां भी रिलीज हुई है और सीओ इस वाले स्टेज में भी रिलीज हुई, जो कि एक क्या है, कलरलेस गैस है। यहां पर बोला गया आइडेंटिफाई द कॉम्प्लेक्स, ये तो पहले स्टेज में बन रहा है, यहां पर बीआर वगैरह भी प्रेजेंट हो नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता है। बेस्ट आंसर हमारा बी होगा। पूरी मैकेनिज्म आपके सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, डेविस मिंगो रूल जो कि थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था उसी से रिलेटेड है। यहां पर इस बार हमारी जो एल्कीन है, डीएमजी रूल पढ़ते हो, डेविस मिंगो ग्रीक रूल, वो क्या बताता है, ऑर्डर ऑफ एल्कीन अटैक, मतलब order of nucle attack of nucleophile over alkene. ये जो रूल है ना, ये अगर आपको पता हो ऑर्गेनिक में एक वर्ड पढ़ते हो अम्पलंग ऑफ रिएक्टिविटी या अम्पलंग ऑफ पोलैरिटी। एल्कीन हमारी क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच है, वो क्या करते हैं, वो खुद ही इलेक्ट्रोफाइल पे अटैक करती है, बट ऑर्गेनोमेटालिक्स में आके न्यूक्लियोफाइल हमारा किसके ऊपर अटैक करने जाता है, एल्कीन के ऊपर। This is called reversal of polarity या अम्पलंग रिएक्शन। तो यहां पर क्या है आप देखिएगा, कुछ नहीं, आपको डीएमजी रूल पता होना चाहिए, उसी के अकॉर्डिंग यहां पर सारी चीजें होती हैं। इन्होंने बोला था कि जो आपके इवन मेंबर की एल्कीन्स होती हैं तो वो हमारी पहले रिएक्ट करती हैं इन कंपैरिजन टू ऑड, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है कि जो एसाइक्लिक होते हैं वो ज्यादा रिएक्टिव होते हैं इन कंपैरिजन टू साइक्लिक। इन्हीं दोनों रूल्स को यूज करते हुए एक पूरा कंप्लीट ऑर्डर दिया गया है। यहां पे डीएमजी ऑर्डर अगर लिखना है आपको, डीएमजी ऑर्डर, जिन्होंने ऑर्डर दिया, इसमें हर एक एल्कीन जो आप इन जनरल देखते हो समाज में वो आपकी सामने यहां पर प्रस्तुत है। देखो, ठीक है, ये ऑर्डर आपको याद होता। अब यहां से इवन नंबर वाले शुरू, सॉरी ऑड नंबर वाले शुरू होंगे, ये वाला, फिर यहां पर से पांच मेंबर का, हम्म, फिर इसी तरह का आपका सात मेंबर का, और सबसे लीस्ट कौन है, साइक्लोपेंटाडाइएनाइन। तो यहां पर से ये देखिए हमारे पास एक ऐसा एक दो तीन चार, ये हमारे पास इवन है और ये ऑड है, और इवन में पहले अटैक होता वो भी एसाइक्लिक, इसमें तो बहुत फास्ट अटैक होगा। तो यहां पर से क्या होगा, ये वाला अटैक किसके ऊपर हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा। और उसके बाद इसका कन्वर्जन कैसे होगा, देखिए ये यहां पे अटैक करेगा, ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी यहां मूव करेगी और उसके साथ एलाइल फ्रेगमेंट बनके यहां पर तैयार हो जाएगा, यहां पर से एमओ, ठीक है। और यहां पे मैं पूरा ये आपका ये जो ग्रुप लगा है कुछ ऐसे ग्रुप, यहां पे पूरा रिंग दिखा देता हूं, ये रहा, ठीक है। यहां पर से सीओ, यहां पर से ये CO, ठीक है। उसके बाद यहां पर से, इसके बाद यहां पर से क्या होगा, ये इसके ऊपर अटैक कर दिया है, तो यहां पर से ये ऐसे, और इस कार्बन से यहां पर हाइड्रोजन लिंक हुआ, कुछ ऐसे। अगर एक्चुअल इसकी आप मैकेनिज्म देखने जाओगे कैसे होता है तो ध्यान से देखिएगा। यहां पर से अगर आप, ये तो आपका आंसर मैंने बना दिया है, नहीं तो एक मिनट के लिए देखो, ये आपका पूरा ग्रुप लगा है, सीओ लगा है, सीओ लगा है, सीओ है, ठीक है। यहां पर ये आपके पास कुछ इसकी ऐसे लिंकिंग है, इसको ही आप कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, कुछ ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि हमें पता है यहां पर मेटल के ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, कुछ इसकी ऐसे रिप्रेजेंटेशन करेंगे पॉजिटिव चार्ज। ये ऐसे भी हो सकता है, जैसे ही ऐसे होगा तो ये आगे आ जाएगा, ये यहां पे आ जाएगा। तो देखो यहां पर से एमओ और यहां पर से ये डबल बॉन्ड और यहां पे पॉजिटिव चार्ज। जैसे ही ये पॉजिटिव चार्ज आया तो यहां पे जो आर निगेटिव है वो यहां अटैक करेगा, और जैसे ही अटैक करेगा तो ये हमारे पास एमओ और यहां पर से कुछ गड़बड़ कर रहा हूं क्या, एक दो, देखो यहां पर से एक कार्बन कम हो गया भाई, एक कार्बन कम हो गया है तो वो लिख लेना, ठीक है। यहां से वन टू थ्री फोर, ठीक है। इसमें यहां पर डबल बॉन्ड बनाना है, ये ऐसे है तो ये आगे चलेगा, ये आगे चलेगा, और इसमें भी एक डबल बॉन्ड आगे बनेगा यहां पर, ये नहीं, यहां पे ये, ये तो नहीं था, यहां डबल बॉन्ड था, और एक दो तीन चार यहां पॉजिटिव था, इसका अटैक यहां होता, और जैसे ही यहां होता तो इस वाले फ्रेगमेंट में देखो ये अल्कीन है और यहाँ पे ये और यहाँ आर था, और जैसे ही यहाँ ये था तो इस अपनी पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी से भी दे देता है, तो इसे क्या कहेंगे, ये एलाइल फ्रेगमेंट की तरह जुड़ जाएगा ऐसे, और इसके ऊपर ये वाला कार्बन, इससे आर। तो पूरी मैकेनिज्म ऐसे चलती है, बट आपको आंसर से मतलब था जैसे मैंने बताया है। अगर आपको आंसर यहाँ पे लगा लेना है तो कौन सा बनेगा, जहां पर हेप्टिसिटी कुछ ऐसी हो। उसके अलावा तो यहाँ पर पूरे सारे फेक आंसर थे, मतलब आपके आंसर गलत हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, ये हमारा बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे सेशन स्टार्ट होने से पहले मैंने आपसे कहा था कई क्वेश्चन आपको आ रहे होंगे, बहुत अच्छे से आ रहे होंगे, आपके कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट क्लियर होंगे, बट वहां पे स्टेटमेंट से आपका आंसर गलत होगा। ध्यान से देखिएगा यहां क्या पूछा गया है, arrange the following three square planar platinum complexes in order of their increasing PTC bond length. देखो ये चीज सबसे पहले लिख लो कि जो बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है वन बाई बॉन्ड लेंथ की, या कह लो इसके इनवर्स रिलेशन इसी को बोलते हैं। और वही चीज होता है बॉन्ड ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर के इनवर्स रिलेशन रखता है हमारा बॉन्ड लेंथ वाला फैक्टर। अब आपको यह भी पता होना चाहिए कि जब हम मेटल की एल्कीन की कॉम्प्लेक्सेस की बात करते हैं तो ये तो सिग्मा बॉन्ड की डोनेशन होता है, इसके बाद यहां पर इनके पास सिग्मा पाई स्टार सॉरी ऑर्बिटल होती है, और मेटल के पास पाई सिमेट्री की डी सबसेल होती है। तो इसी डी सबसेल में, इसी डी सबसेल का और पाई स्टार ऑर्बिटल का इंटरैक्शंस होता है, ये फील्ड ऑर्बिटल्स होती हैं, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसमें ट्रांसफर करती हैं, तो इसकी वजह से कौन सा बॉन्ड बनता है, पाई बॉन्ड।
ये बॉन्ड सिग्मा था। अब ये जो पाई बैक डोनेशन है ये कब बढ़ जाती है, जैसे ही इसके ऊपर जो ग्रुप्स लगे हैं ये कैसे हो जाएं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स। जितने ज्यादा गजब के होंगे उतना ज्यादा यहां पॉजिटिव चार्ज या उतनी ज्यादा डेफिशिएंसी, तो मेटल उतना ही ज्यादा वहां बैक डोनेट करता है। तो यहां पर से ये एक कॉन्सेप्ट है पूरा मेटल एल्कीन कॉम्प्लेक्स। उसी को यहां पर अगर आप देख रहे होगे ट्रांस में लिखा है, तो एक मिनट के लिए यहां पे एक कॉम्प्लेक्स कोई बना लीजिए, यहां पर प्लेटिनम हो जाएगा, यहां पर से PPH3, ठीक है, यहां पर से P P H M E two, ये रहा P P H M E two, यहां पर से आ गया Cl। अब इसमें से ये सारी चीजें देखो सारे में सेम है, चेंज क्या हो रहा है, सिर्फ ये वाला फ्रैगमेंट चेंज हो रहा है। और मैंने आपको कई बार बताया है जब आपको किसी का ऑर्डर निकालना हो और या उनके कंपैरिजन करने हो तो कॉमन चीजें एलिमिनेट कर दो, जो चीज डिफरेंट हो रही है उनके बिहाफ पर आप देखो। यहां पर से क्या दिया गया है, यहां पर से आपके पास दिया है C H two S I M E three के साथ में, मतलब यहां पर से जो जुड़ा है ये C H two S I M E three के साथ जुड़ा हुआ है, सी एच टू, ठीक है, सी एच टू ये रहा C H two S I M E three. दूसरा अगर मैं बात करूंगा सेकंड नंबर पे, यहां पे C H two C H two जुड़ा है, ठीक है, यहां पर मैं कॉपी नहीं कर पाऊंगा, नहीं तो यहां पर C H two C H two कैसे जुड़ा होगा, ये रहा सी एच टू, ये रहा सी एच टू, एक ये पैटर्न जुड़ गया। और थर्ड ऑप्शन में जो दिया है ये कैसे जुड़ा है, सी एच, यहाँ पे सी एच की जगह यहाँ पे सी, अच्छा एक मिनट, यहां पर से कुछ ऐसे जुड़ा हुआ है, ओके, यहां पर से सी सिंगल बॉन्ड से ही सारे जुड़ाए गए हैं। हाँ देखिएगा यहां पर से एक बार कैसे जोड़ा गया है, यहां पर से वन टू थ्री, पहले वाले ऑप्शन में C H two S I M E three कुछ ऐसे जोड़ा गया है, सेकंड में C H double bond C H two कुछ ऐसे जोड़ा गया है, इसमें C H triple bond, sorry C H नहीं है सी, और यहां से triple bond C P H है। तो यहां पर ये केस है। अब जरा देखिएगा यहां पर से आपके पास क्या है, सिर्फ और सिर्फ सिग्मा वाला है, यहां पर सिग्मा के साथ में सिर्फ पाई भी है, यहां पर सिग्मा है, पाई है और पाई स्टार है। आपको पता है कि मेटल क्या करेगा, इनको बैक डोनेट करेगा। तो अगर आपने एमओटी में पढ़ रखा हो, बेसिक एमओटी में, यहां पर से बनता है सिग्मा बॉन्ड, यहां बनता है पाई बॉन्ड पहला और सेकंड पाई बॉन्ड ऊपर बनता है, वन यहां टू। और जब बारी आती है इनकी एंटी बॉन्डिंग बनने की, तो ये हमारा पाई स्टार सेकंड का पहले बनता है, फिर पहले का पाई स्टार बनेगा और सबसे लीस्ट आपका सिग्मा स्टार का ऑर्बिटल बहुत ऊपर। अब जब एल्कीन डोनेशन करती है तो एक्चुअली में ये सब फील्ड है, तो यहां पर से जो होमो होता है वो ये होता है, HOMO highest occupied molecular orbital वो ये है। तो मेटल को डोनेशन कहां से होती है, यहां से होती है। उसके बाद मेटल क्या करता है, फील्ड ऑर्बिटल लेके बैठा है, तो ये कहां बैक डोनेट करेगा, इसके पास में। तो इसको क्या कहेंगे, lower lying pi star, low lying pi star orbital इसमें है, तो सबसे ज्यादा एक्सेप्टेंस होगी, मतलब यहां पर ये सबसे ज्यादा लेगा, और जैसे ही सबसे ज्यादा एक्सेप्टेंस होगी तो मेटल का और ये मतलब जो भी ग्रुप लगा है सिग्मा बॉन्ड तो सब में कॉमन बन रहा है, लेकिन अब मेटल जितना ज्यादा इसको देगा, जितना ज्यादा इसको देगा उतनी टेंडेंसी क्या होगी, डबल बॉन्ड फॉर्म करने की बढ़ेगी। तो यहां पर से एल्काइन में ये वाला ऑर्बिटल प्रेजेंट है तो बहुत आसानी से दे, दे देगा ना। एल्कीन में ये यहां पर जाएगा, मतलब थोड़ा मोटा हम दे रहे हैं लेकिन मन नहीं है। लेकिन अगर पहले C H two S I M E three जो कि खाली सिग्मा बॉन्ड से जुड़ा है उसमें देने में तो बहुत ज्यादा मेहनत है, तो कहेगा मैं दूंगा ही नहीं, और दूंगा नहीं तो इसकी वजह से यहां पर ये क्या रहेगा, metal carbon remain sigma bond, remains single bond only, इसकी वजह से ये रहेगा। इसके केस में क्या रहेगा, मेटल कार्बन के बीच का जो है बॉन्ड पार्शियल या कह लो 1.5, ऐसे समझ लो ना। इसका मेटल कार्बन बॉन्ड कैसा बनेगा, लगभग अप्रॉक्स दो के आसपास। मैं नहीं कह रहा हूं दो बनेगा, मैं बता रहा हूं समझाने के लिए। तो देखो अभी मैंने क्या कहा, जितना ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर उतनी ही कम वहां पर बॉन्ड लेंथ होती है, इनवर्स रिलेशन रखता है। तो यहां पर मेटल कार्बन का तो हमसे पूछा किसका था, पीटीसी बॉन्ड का, मतलब मेटल कार्बन का बॉन्ड लेंथ पूछा गया है। तो जब यहां बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है तो बॉन्ड लेंथ कैसी हो जाएगी, शॉर्टेस्ट, ये ध्यान रखना शॉर्टेस्ट बॉन्ड लेंथ हो जाएगी। और यहां बॉन्ड ऑर्डर सबसे कम है तो बॉन्ड लेंथ जैसी कैसी हो जाएगी, लॉन्गेस्ट। सिंगल बॉन्ड होगा तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे लंबी बॉन्ड लेंथ होगी। तो सबसे ज्यादा हमारा ए में होगा, फिर बी में होगा, फिर यहां पर सी में देखने को मिलेगा, मतलब ऑप्शन नंबर बी। गलती से ए मत मार्क कर देना, वो बॉन्ड स्ट्रेंथ का ऑर्डर है, बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर नहीं है। ये अगर समझ में आ गया हो तो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लो, उसी के बिहाफ पे बिल्कुल मेटल एल्कीन से ही रिलेटेड, जैसे अभी पीछे पढ़ के आओ वही चीज यहां पर है। ध्यान से देखना, यहां पर एक कॉम्प्लेक्स दिया गया है, उनके डेटा को यहां पर आंसर से मैच करना है। यहां पर मैं एक बार बड़ा सा कॉम्प्लेक्स बना ले बना लेता हूं। यहां पर रोडियम हो गया है, रोडियम का इसके साथ कोई मतलब ही नहीं है, ये तो ऐसे ही पड़ा है ऊपर। यहां पर से अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या है, सी एफ टू है, है ना, यहां फ्लोरीन, यहां फ्लोरीन, यहां फ्लोरीन और इस पे फ्लोरीन। उसके बाद दूसरा क्या है, सी एच टू है, प्रॉपर प्योर एल्कीन है, ये लो। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया एल्कीन में जब वहां पर एल्कीन पे जितना ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव ग्रुप होगा उतना ज्यादा यहां पे डेल्टा पॉजिटिव खींचेंगे ना, इसको डेफिशिएंट बनाएंगे, इसकी वजह से क्या होगा, सिग्मा बॉन्ड की डोनेशन तो यहां से भी हो रही और यहां से भी हो रही, ओके ओके कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या करेगा मेटल, अपनी जो डी सबसेल है, यहां पर से अगर मैं दिखाऊं कुछ, यहां पर से ऑर्बिटल ड्रॉ करूं इसकी, तो कुछ ये बनेगी और कुछ ये बनेगी।
एक मिनट के लिए समझना। अब इसका जो पाई स्टार ऑर्बिटल होगा वो कुछ ऐसे होगा, तो ये इससे क्या करेगी, बैक डोनेशन, बैक डोनेशन इधर भी करेगा और बैक डोनेशन जो मेटल है ये इसके साथ भी करेगा। तो ध्यान से देखना कहां ज्यादा करेगा, एक जगह है कि सिंपल मेटल खाली देना चाहता है, ठीक है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो यहां पर से मैं आपको पढ़ा रहा हूं, एक ये पैटर्न है कि हाँ मैं सिर्फ मैं पढ़ाऊं, आपका मन है पढ़ने का नहीं है वो अलग बात है। दूसरा केस यहां पर क्या है, ये फ्लोरीन वाले में कि मैं पढ़ा भी रहा हूं, मतलब मेटल देना भी चाह रहा है और ये जो एल्कीन है वो एक्सेप्ट भी करना चाह रही है, तो बेटर टेंडेंसी किसमें होगी, ऑब्वियस सी बात है यहां पर बैक डोनेशन की टेंडेंसी ज्यादा होगी। ये क्या होगा, ये हमारा यहां पर बॉन्ड ऑर्डर मोर होगा। यहां पर क्या है, ये बेचारा देना तो चाह रहा है लेकिन सामने कोई बैठा ही नहीं, पढ़ ही नहीं रहा है, लेना ही नहीं है इसे, तो यहां पर बॉन्ड ऑर्डर कम रहेगा। तो इसकी वजह से ये चीजें कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। यहां पर ये बॉन्ड लेंथ को ए मेंशन किया गया है, यहां पर इस बॉन्ड कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ, यहां कार्बन है ना, इस कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ को सी और इस कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ को डी और इसे बी मेंशन किया गया है। अब जरा ध्यान से देखो, यहां पर अगर बॉन्ड ऑर्डर बहुत ज्यादा है तो बॉन्ड ऑर्डर और बॉन्ड लेंथ का तो इनवर्स रिलेशन होता है ना, बॉन्ड ऑर्डर का और बॉन्ड लेंथ का तो इनवर्स रिलेशन होता है। तो यहां से हमने देख लिया है कि ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग होगा, तो मेटल और कार्बन का, मेटल और कार्बन का ये जो है ये हमारा बहुत ज्यादा है, तो बॉन्ड लेंथ कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी। और यहां पर ये कैसा है, ये बॉन्ड ऑर्डर कम है, ठीक है, तो इसकी जो बॉन्ड लेंथ होगी मेटल कार्बन, मेटल और कार्बन की, तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा आएगी। तो जरा देखना, यहाँ पे दो डेटा दिया है, मैच कर लो। तो यहां पर से आपका जो डेटा दिया गया था गिवन मेटल कार्बन की एक ये बॉन्ड लेंथ है कि ये, ये बॉन्ड लेंथ कैसी दिख रही, ज्यादा, तो ज्यादा वाली इसकी हो जाएगी 2.17 आर्मस्ट्रॉन्ग। यहां पर कितनी हो जाएगी, कम वाली 2.02 आर्मस्ट्रॉन्ग। तो जरा मैच कर लो, ए की वैल्यू 2.02 वाले के साथ कहां पे है, 2 की वैल्यू आरसीए 2.02 और आरसीबी जो है वो ये है, मतलब ए वाला ऑप्शन बिल्कुल सही यहां पर बैठ रहा है। उसके बाद यहां पे आरसीए की वैल्यू आ रही है 2.17, मतलब ये ज्यादा, ये गलत हो गया, ठीक है, ये गलत हो गया। अब बात आ रही है कार्बन कार्बन की बॉन्ड लेंथ की। कार्बन टोटल बॉन्ड कितने बनाएगा, चार। अगर ये बॉन्ड कार्बन का और मेटल का दो बॉन्ड बन रहा होगा तो ये वाला वीक हो रहा होगा, ये वाला कैसा होगा, यहां पर ये बॉन्ड वीक हो रहा होगा, तभी तो पाई स्टार में तोड़ रहा है, बॉन्ड जा रहा है, तो पाई ये तो वीक हो जाएगा, तो ये हमारा बॉन्ड ऑर्डर किसका कैसा हो जाएगा, कम, और अगर ये कम हो जाएगा तो बॉन्ड लेंथ कैसी हो जाएगी, ज्यादा, ठीक है। ये एक पैटर्न हो गया। यहां पर बॉन्ड ऑर्डर मेंटेन रहेगा तो कह लो एक तरह से ये ज्यादा रहेगा, और ये ज्यादा रहेगा तो बॉन्ड लेंथ कैसी हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इस वाली वैल्यू को अगर आप मैच करोगे कार्बन कार्बन वाली की, तो कम वाली वैल्यू कौन सी है, 1.36 आर्मस्ट्रॉन्ग है, और ये वाली 1.40, 1.40 आर्मस्ट्रॉन्ग है। तो यहां पर से देखो 1.36 सी वाली, सी की वैल्यू कितनी है 1.40, लेकिन ये कह रहा है 1.36, तो इसलिए ये भी गलत है।
बोथ सी ये तो कभी बराबर हो ही नहीं सकते हैं। That means आपके सामने पूरी डिटेल में आंसर मैंने करा दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहां पर क्या है, द करेक्ट स्ट्रक्चर। ये तो बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, इसमें पूरी की पूरी मैकेनिज्म कराई गई है, बहुत लंबी क्वेश्चन है, जरा देखना। The correct reaction among the following is और आर. ये देखने में ऐसा दिख रहा है, ये कम से कम अगर आपका सही में अगर एग्जाम में आएगा तो कम से कम दस नंबर का क्वेश्चन है। ये पूरी पूरी खुद की एक इंडिविजुअल रिएक्शन है जो कि चार चार नंबर की पूरी पूरी सिंथेसिस है। पहले स्टेज में क्या किया गया है, हीट किया गया है। अगर मैं इसको यहीं पर से दिखाता हूं तो सबसे पहले ये जो हमारे पास ये लोन पेयर है, ये क्या करेंगे, इसके ऊपर अटैक करेंगे, ये इधर जाएगा और यहां पर आ जाएगा। तो यहां पर से हमारे पास जो ग्रुप बनेगा वो क्या बनेगा, देखिएगा यहां पर से एमओ हो जाएगा, यहां निगेटिव आ जाएगा, यहां पे सीओ का होल फाइव आ जाएगा, और साथ ही साथ में यहां सिंगल बॉन्ड, यहां पर हमारा ओ एम ई, और यहां पर से ये कार्बन वाला लिंक था, बीच में एक दो तीन, एक दो तीन, और यहां नाइट्रोजन ये रहा, और एन एच इसके ऊपर क्या है, एन एम ई, और साथ में है एच, और यहां लिंक है तो इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज। ये क्या करेगा, अगले स्टेज में ही यहां पर आएगा और ये वाला प्रोटॉन सबसे पहले क्या करेगा, ये वाला प्रोटॉन इसको पकड़ लेगा, ठीक है। प्रोटॉन यहां से इंटरनल ट्रांसफर करा देता हूं डायरेक्ट ही, ठीक है, यहां से डायरेक्ट ही इसका इंटरनल ट्रांसफर करा देता हूं, एक स्टेप बच जाएगा अपना। यहां से ये, यहाँ पे N, यहाँ पर ये, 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 ठीक है, इस पे यहाँ पर Me है, और इस जगह पे अभी क्या है, O और H इधर से ले लिया है, और पहले क्या था, O M E था, और यहाँ पे पॉजिटिव है। जैसे ही यहाँ पर ये आगे बढ़ेगा, ठीक है, ये आगे बढ़ेगा तो ये लीविंग ग्रुप लीव कर जाएगा। लीव करने की वजह से यहाँ पर ये जो आपका प्रोडक्ट बना है ये एज सच ऐसे ही देखने को मिलेगा with the loss of alcohol MEOH, ठीक है, ये आपका लॉस हो जाएगा, इस तरह का प्रोडक्ट बन जाएगा। ये हमारी क्या है, कार्बीन बन गई, यहां पर से कार्बीन की फॉर्मेशन हो गई। उसके बाद अगर आप देखोगे सेकंड स्टेप में यहां पे है C P two T I C H two A L M E two C L. ये क्या है, जब आप रिएक्शन करते हो, अगर नॉर्मल बात कर रहे होते हैं तो यहां पर से एक मिनट रुकना, चलिए भाई यहां पर क्या था ये, अब देखिए आप लोगों ने जब ऑर्गेनोमेटालिक्स पढ़ी होगी तो आपने पढ़ा होगा T base reagent, T base reagent, ठीक है, उसके साथ में क्या पढ़ा होगा, पिटासिस रिएजेंट, ठीक है, और उसके साथ में क्या पढ़ा होगा, ग्रब्स रिएजेंट, ग्रब्स रिएजेंट। ये वो वाला ग्रब्स नहीं है जो मेटाथेसिस में काम आता है। ये तीनों ही हमारे क्या करते हैं, ये तीनों ही हमारे कार्बोनिल ग्रुप्स को CH2 groups में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, ठीक है, याद रखना, और ये उन्हीं में से है, ठीक है। तो इसका काम क्या था, इन जनरल क्या होता है, ये सिलेक्टिव होते हैं, लेकिन यहां पे वर्ड क्या लिखा था, एक्सेस लिखा था, इसकी वजह से यहां पर जो आपके सामने प्रोडक्ट फॉर्म हुआ ये ऐसे नहीं होगा, यहां पर से पीएच होगा, ये वाला भी यहां पर से हाइड्रोजन हाइड्रोजन मतलब कार्बोनिल रिड्यूस हो रहा होगा, ठीक है, यहां पर से ये वाला भी हमारा रिड्यूस हो रहा होगा, एक मिनट, यहां पर से उसके साथ साथ में ये तो रिड्यूस ही हो गया था और यहां पर OET आएगा, तो यहां पर से आपका ये प्रोडक्ट गलत हो गया, मतलब ये रिएक्शन गलत हो गई। यहां पर से ये भी आपका कैसा है, सिंपल सा रिएक्शन है, यहां पर गलत प्रोडक्ट है या सही है थोड़ा सा देखते हैं। जब आप इस तरह की रिएक्शन करते हो तो यहां पर से लिखते हो सी आर सी ओ का होल फाइव, यहां chromium double bond C double bond O. ये एक्सपेंडेड फॉर्म है, जब मैं पढ़ाता हूं तो आपको समझाता हूं इस तरह की एग्जिस्टेंस होती है। कहोगे सर यहां ये जो ये है वो वही चीज, यहां पे कोई डिफरेंस नहीं, जैसे एक तरह रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हो, एक तरह से ये वो फॉर्म है और कुछ नहीं है। अगले स्टेज में यहां पर क्या दिया गया है, यहां पर आपका एक तरह से ये नाइट्रोजन है, ये पूरा ग्रुप लगा है और इसके ऊपर Li, Li निकल गया, that means negative रहेगा। और जो निगेटिव चार्ज है यहां पर आपका एक कैसे बिहेव करेगा, as a nucleophile, electrophilic centre दिखाने के ही लिए मैंने इस फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है। और इसको कैसे करते हो, ये बॉन्ड यहां पे ओपनिंग होगी और जैसे ही बॉन्ड ओपनिंग होगी तो यहां से क्या बनेगा, सीओ का होल फाइव क्रोमियम और यहां से डबल बॉन्ड और यहां से O निगेटिव और यहां पर से ये नाइट्रोजन वाली मोइटी, ठीक है, ये लीजिए। अच्छा ये हो गया। उसके बाद क्या होता है अगला, यहां तक तो ठीक है, अगले स्टेज में इन्हें ये जो है ना, एक ये हो गया, या आपके पास सी एच थ्री आई हो गया, या आपके पास में यहां पर M E three S N O T F, इस तरह के बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं, एल्काई, एल्काइलेटिंग रिएजेंट या एल्काइलेटिंग एजेंट बोलेंगे, रिएजेंट नहीं एजेंट, मतलब एल्काइल ग्रुप इनका अटैच हो जाता है। तो यहां पर आपके पास, मैं चाहे आपके पास सी एच थ्री आई वाला लगा लो या यहां पर से ई टी ओ था ना, तो यहां पर से बेटर होगा, यही लिख लेता हूं मैं, E T three O positive B F four negative. तो यहां से ये ई टी को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा और फाइनली आपका क्या बन जाएगा, सी ओ का whole five C R double bond O E T और यहां पर से एन और ये पांच मेंबर की रिंग। तो ये क्या ऐसा ही प्रोडक्ट है ना, ऐसा प्रोडक्ट नहीं है, तो ये भी हमारी रिएक्शन गलत हो जाएगी। नेक्स्ट स्टेज में बिल्कुल वही चीज प्रोसेस कराई गई है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो यहां पर से एमओ सीओ का whole five double bond C double bond O, यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, पीएच डाला गया है, पीएच के साथ में एलआई मतलब ये न्यूक्लियोफाइल, ये यहां गया, ये ओपनिंग हुई और ओपनिंग होने के बाद यहां से सीओ का whole five MO double bond CO negative, यहां पर से पीएच हो गया। अगले ही स्टेज में सी एच थ्री, जैसे ये कह रहा था ना, ये भी जैसे एल्काइलेटिंग एजेंट है उसी तरह से यहां से ये सी एच थ्री पकड़ेगा, यहां पर से पूरा सी एच थ्री ग्रुप के साथ में एक ग्रुप है, ये क्या करेगा, इसके ऊपर अटैक करेगा और पूरा ग्रुप बाहर हो जाएगा। फाइनली सीओ का whole five MO double bond CO C H three और नीचे पीएच यहां पर आ गया। ये क्या है, ये हमारी फिशर कार्बीन की सिंथेसिस की रिएक्शन थी, ये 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 सारी यहां पर मैंने आपको बता दिया कौन सी रिएक्शन सही है और कौन सी गलत है। तो ये आपके सामने पूरा एक्सप्लेनेशन है, आप देख सकते हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर क्या है, रेनियम है, एनओ है, PPS3 है, दिस दिस एंड दिस। देखो ये क्या है आपका, यहां पर से H प्लस सोर्स प्रोवाइड करने वाला है, ठीक है, यहां पर से H प्लस सोर्स प्रोवाइड करेगा। अब होगा क्या, जैसे ही H प्लस सोर्स प्रोवाइड करेगा तो रेनियम है, रेनियम के ऊपर यहाँ पे Cp है और Cp के ऊपर यहाँ पे NO ग्रुप लगा है, NO के ऊपर यहाँ पे PPH3 ग्रुप लगा है और PPH3 के बाद यहाँ पे कुछ ऐसे हो जाएगा कि यहाँ पर H आ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव। अगले ही स्टेज में क्या होगा, यहां पर से जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी होगी वो आगे मूव करेगी, ये यहां पे आएगा और फाइनली यहां पर रेनियम, रेनियम ने इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दी है तो ओवरऑल कॉम्प्लेक्स के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। यहां से कैसा हो जाएगा, यहां पर से कुछ ऐसा डबल बॉन्ड टाइप का, यहां पर से क्या हो जाएगा OH हो जाएगा और यहां पर CH3 हो जाएगा, यहां पर PPH3 हो जाएगा और यहां पर NO हो जाएगा। इसके अलावा हमसे आगे कोई रिएक्शन नहीं कराई गई थी, नहीं तो हो सकता है रिएक्शन हो जाती। यहां पर इन जनरल हमारे पास इस तरह का प्रोडक्ट देख लीजिए कहां दिख रहा है, यहां पर तो है नहीं, यहां भी नहीं है, ये आपका इस तरह का प्रोडक्ट दिख रहा है और कोई नहीं, ठीक है। सिंपल सी रिएक्शन थी, बस खाली कॉन्सेप्ट समझना था, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था। यहां पे क्या बताया गया है, यहां पे the correct intermediate form in the following reaction is और आर, मतलब आपको इसकी रिएक्शन को चलानी है। यहां पर क्या है, फिशर कार्बीन की रिएक्शन है, यहां पर से कोई भी मेटल है, हमें नहीं मतलब है, मेटल तो क्या ही करना। यहां पर से O और ये ग्रुप लगा हुआ है, इसके ऊपर यहाँ पे एन ब्यूटाइल लिथियम डाला गया है। एन ब्यूटाइल लिथियम आपको पता है बढ़िया से प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करता है, और जैसे ही यहां पर से देखोगे तो यहां पर से जो ग्रुप्स होते हैं ना, जो इनकी फिशर कार्बीन वगैरह हैं, इनकी अल्फा प्रोटॉन जो है, अल्फा पोजीशन से प्रेजेंट प्रोटॉन है, हाईली एसिडिक होते हैं, हाईली एसिडिक होते हैं। ये हमारा निगेटिव चार्ज ही करेंगे, इसको पकड़ेंगे और यहां से जो निगेटिव चार्ज बनेगा वो आगे मूव करेगा और ये डबल बॉन्ड आगे मूव करेगा। तो यहां पर से CO का होल फाइव, यहां पर ये, ये निगेटिव चार्ज, यहां सिंगल बॉन्ड, यहां पर से ऑक्सीजन, यहां पर ये, यहां पर ये, यहां पर से ये और यहां पर हाइड्रोजन। अगले स्टेज में यहां पर क्या डाला गया है, अगले स्टेज में यहां पे MEOCH2 डाला गया है। तो यहां पर से आपके पास देखो MEO और यहां से CH2Cl है, ठीक है। जैसे ही यहां पर ऐसे आएगा तो क्या होगा, ये वाला ग्रुप आगे मूव करेगा, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फिर से इस पे मूव करेगा, यहां पर SN2 अटैक हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा, यहां पर से CO का whole five M double bond O और यहां पर से ये और यहां पर से हाइड्रोजन तो था ही, और साथ में यहां क्या हो जाएगा CH2 और यहां से क्या हो जाएगा OME, ठीक है। यहां पर से OME आ गया। जैसे ही यहां पर OME आया है, अगले स्टेज में देखो यहां पे प्रोटॉन प्रेजेंट है, तो प्रोटॉन को क्या करेगा, यहां से ये नॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इसको एब्स्ट्रैक्ट करेगा, और जैसे ही यहां पर इस तरह की एब्स्ट्रैक्शन होगी तो यहां पर से क्या होगा, CO का होल फाइव, हम्म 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 हम्म, और यहाँ से हाइड्रोजन ही था, ठीक है, ये हाइड्रोजन था ही, यहाँ पर से सी एच टू हो जाएगा और सी एच टू के साथ में यहाँ पर ओ एम ई और एच और इसके ऊपर पॉजिटिव, ये देखने को मिलेगा। जैसे ही यहाँ पर ये रिएक्शन होगी, ठीक है, इसमें कुछ गड़बड़ कर रहे हैं क्या, कुछ और नहीं दिया है, ओके, यहाँ पर से इसको इलेक्ट्रॉन प्रोडक्ट को देख के बनाना है ना भाई, प्रोडक्ट को देख लो। कई बार भाई यही होता है, कई बार बोलता हूं कि कई बार आपको प्रोडक्ट को देख के ही आंसर समझ में आएगा। हमें प्रोडक्ट कैसे बनाना, ये आगे गया, ये यहां से बाहर चला गया, बाहर चला गया तो ये हो गया सीओ का whole five M double bond O, ये रहा, और सी एच टू। अब हमसे पूछा क्या गया था, इंटरमीडिएट पूछे गए थे कि कौन कौन से बनेंगे। तो देखिएगा एम सी ओ के साथ में यहाँ पे ओ एम ई, इस तरह का कोई ग्रुप बन रहा है क्या, ठीक है, यहां पर से देखोगे तो आपका आंसर यहां पर से यस, यहाँ पे एम सी ओ का होल फाइव, एम सी ओ का होल फाइव और C H two M E, C H two M E मतलब ये वाला तो बन रहा है। ये देखो यहां पर से ये, इसको क्या नाम दे दोगे, ये ए वाला ऐसा ही दिख रहा है हमें। उसके बाद अगर बी वाले की बात करोगे तो बी वाला यहां पर क्या है, निगेटिव चार्ज के साथ में इस तरह की स्टेज यहां पे जो बनी थी अभी कहीं पे, यहां पर से ये रहा डबल बॉन्ड एम निगेटिव, यहां पे ये बी वाला भी बनेगा। ये किसकी तरह है, ये बी वाले की तरह है। उसके बाद अगर सी वाला तो ऑक्सीजन पे तो पॉजिटिव चार्ज आया ही नहीं। उसके बाद यहां पर ये वाला देखते हैं, यहां पर ओके, ये भी यहां पर से गड़बड़ हो जाएगा क्योंकि जिस कार्बन से वो अटैक हो रहा है, यहां पर देखिए ये कहां पे आ गए हैं, इनके आमने सामने आ गए, और जहां पे रिएक्शन हो रही है वो एक ही साइड में हो रही है। यहां पर से ये कभी यहां पर रिएक्शन नहीं हुई है, एक ही साइड में हो रही है, मतलब यहां पर ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन ए और बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां पर आइडेंटिफाई करने, जरा जल्दी से बताओ यहां पर क्या है, identify incorrect statement regarding mu CO stretching frequency for the following complex. One of the best question में से एक है, सुन लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। फटाफट बता दो यहां पर से स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी के बिहाफ पे इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा रहने वाला है, इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन इसमें कौन सा रहेगा, ठीक है। चलो जल्दी से देखते हैं। आप सबको पता होगा पाई एक्सेप्टर जितना ज्यादा होता है उतना म्यू सीओ की स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी होती है। टाइटेनियम के केस में अगर यहां पर देखोगे तो यहां पर से डबल बॉन्ड, यहां पर से डबल बॉन्ड, और उसके बाद यहां पर से फास्फोरस ईटी का होल थ्राइस, यहां पर से फास्फोरस ईटी का होल थ्राइस, यहां पर से सीओ, यहां पर से सीओ। ओवरऑल यहां पर से हमें क्या पता चल रहा है, टाइटेनियम कहां है, प्लस फोर में है। दूसरे वाले टाइटेनियम में कहां पे है, टाइटेनियम प्लस टू में है। तो आपको पता होना चाहिए जो ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो वो कभी मेटल को, देखो ये ऐसे स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी का खेल ऐसे चलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, यहां से इसको डोनेट करता है, फिर इसकी पाई स्टार ऑर्बिटल्स में, वैकेंट पाई स्टार ऑर्बिटल में मेटल फील्ड ऑर्बिटल से ऐसे बढ़िया से डोनेशन करता है। इससे कौन सा बॉन्ड बनता है? पाई, इससे सिग्मा। लेकिन अगर मेटल के पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ही ना हो तो क्या कभी बैक डोनेशन करेगा? और जब भी आपका बैक डोनेशन करेगा तो ये वाला बॉन्ड ऑर्डर कैसा होता है? डिक्रीज करता है। That means ऐसे कह सकते हो मेटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा तो बैक डोनेशन ज्यादा, और जो मेटल कार्बन का बॉन्ड है ये तो ज्यादा हो जाएगा, लेकिन कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड जो है वो कम हो जाएगा। और अगर ऐसा हुआ तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी भी कैसी हो जाएगी? कम हो जाएगी according to the Hooke's law. मतलब हमें ओवरऑल क्या करना है, मेटल को ज्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट नहीं कराने हैं। तो ये कैसा है? Highly electron deficient, highly electron deficient है, तो उस केस में इसकी हमारी क्या हो जाएगी? म्यूसीओ ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि ये डोनेट नहीं करेगा, ये प्लस टू में है तो ये तो भर भर के डोनेट करेगा, तो इसकी म्यूसीओ डिक्रीज ज्यादा हो जाएगी। तो यहां पर इसकी ज्यादा बताई गई थी तो ये तो सही है, हमसे इनकरेक्ट पूछा लेकिन पहले एक बार सही लगा लेते हैं। फिर यहां है आर एच सी ओ टू का ये है और P O O P S three के ऊपर यहां पॉजिटिव चार्ज लगा है और यहां पर दो सी एच थ्री है। तो ध्यान से देखना, यहां पर रोडियम हमारा कहां है? एक प्लस में है, और यहां पर हमारे पास क्या है? रोडियम जो है प्लस टू में है। ठीक है, जब भी याद रखना, जब भी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी की बात करने जा रहे हो, ऑर्डर लगाने जा रहे हो, ऑर्डर ऑफ म्यूसीओ, तो किसके बिहाफ पे देखो? देखो एक होता है मेटल के बिहाफ पे देना, एक होता है लिगेंड के बिहाफ पे देना। मेटल के बिहाफ पे कब देते हो देखना, जब भी आपके पास मेटल की ऑक्सीडेशन, मतलब जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस, वो ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो क्या होनी चाहिए, प्लस यहां पर से जो ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू से, प्लस माइनस टू से ज्यादा का डिफरेंस हो या इक्वल डिफरेंस हो। ठीक है, प्लस माइनस टू से ज्यादा का डिफरेंस हो जब इसका हो, और यहां पे कब देते हो, जब आपका ऑक्सीडेशन स्टेट का प्लस माइनस टू से कम, इक्वल नहीं, यहां पर से प्लस माइनस टू से कम का डिफरेंस हो। ठीक है, मतलब क्या है मैं बता देता हूं, सुन लो। जैसे एक मेटल प्लस वन में है, दूसरा मेटल प्लस टू में है, उस समय किसके बिहाफ पे दोगे? लिगेंड के बिहाफ पे दोगे। अगर प्लस थ्री में है और एक प्लस फोर में, तब भी किसके बिहाफ पे दोगे? लिगेंड के। लेकिन एक प्लस टू में है, दूसरा प्लस फोर में है, एक जीरो में है, दूसरा दो पे है, एक तीन पे है, दूसरा पांच पे है, इस केसेस में मेटल के बिहाफ पे दोगे। और मेटल के बिहाफ पे कैसे दोगे? मेटल के बिहाफ पर तो ऐसे दोगे, ये लो यहां पे दिखा है, ये तो लिखा ही दिया ऊपर। मेटल के बिहाफ पे कैसे दोगे कि मेटल के इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा तो बैक डोनेशन ज्यादा, बैक डोनेशन ज्यादा तो मेटल कार्बन की बॉन्ड डिस्टेंस ज्यादा, लेकिन कार्बन ऑक्सीजन की बॉन्ड डिस्टेंस कम और कार्बन और ऑक्सीजन की बॉन्ड डिस्टेंस कम तो म्यू स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम, वो यहां पर हमसे यही पूछा जा रहा था। ठीक है, तो यहां पर देखो क्या है, ये प्लस वन में है और ये किसमें है, प्लस टू में है। समझ में आ रहा है क्या? यहां पर से ध्यान से देखना, ये प्लस वन में है और ये प्लस टू में है, और जब दोनों के बीच का अंतर एक या एक से कम हो तो किसके बिहाफ पर देते हैं?
इसके बिहाफ पर देखते हैं, तो इसके बिहाफ पर क्या देखते हैं, इसका तो मैंने बता दिया। इसके लिए लिख लेना कि जितने पाई एक्सेप्टर लिगेंड होते हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं म्यूसीओ के। जितना ज्यादा खींच पाओ उतना बढ़िया हमारी म्यूसीओ की स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी होती है। अब यहां पर से देखोगे तो यहां पर से आरएच के साथ में यहां पे रोडियम है, रोडियम के देखो जो कॉमन चीज है वो हटा दो, देखो रोडियम वही है, रोडियम वही है, मतलब मेटल तो लेना ही पड़ेगा। अब यहां पर मेटल के साथ में यहां पे क्या है, CH3 लगा है, यहां पर CH3 लगा है इस वाले में, ठीक है, और एक CH3 यहां लगा है। अब यहां पे लिखा है DMPE, DMPE का मतलब होता है यहां पर डाई फॉस्फोरस के ऊपर यहां पर मेथाइल, डाई मेथाइल फॉस्फोरो फॉस्फिनो इथेन, यहां पर इथेन और ये इसका जिक्र किया गया है। यहां पर ये CH3 CH3 और ये और यहां पर CO, इसका रिप्रेजेंटेशन कुछ ये है। और अगर इस पहले वाले ग्रुप के बात करेंगे तो यहां रोडियम है, ये किसमें है प्लस, ये भी रोडियम है, ये प्लस टू में है, ये प्लस वन में है, और यहां पर से है PO PH का होल थ्राइस, और इसी तरह के दो हैं, PO PH का होल थ्राइस, और साथ में क्या है CO2 और CO2, यहां भी CO है और यहां पे CO, CO मतलब ये ऐसे। अब देखो यहां पर से पूछा गया था क्या होगा, तो ध्यान से देखना, ये कैसा ग्रुप है, ये हमारा पाई एक्सेप्टर ग्रुप है। ये कैसे है, पाई एक्सेप्टर ग्रुप होते हैं, इन्हें सिग्मा स्टार पाई एक्सेप्टर कहते हैं, वीक होते हैं लेकिन एक्सेप्टर हैं। ये कैसे हैं, ये तो भाई डोनर टाइप के हैं, इन्हें सिग्मा डोनर कहते हैं। ये क्या करेंगे, मेटल के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएंगे, और मेटल के ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी तो बैक डोनेशन बढ़ेगी, बैक डोनेशन बढ़ेगी तो मेटल कार्बन की बॉन्ड स्ट्रेंथ बढ़ेगी, कार्बन की और ऑक्सीजन की कम होगी और स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी कम होगी। That mean जिसमें डीएमपीई है इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी सच में कम होगी, तो ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अब यहां पे बताया गया ईटा थ्री एलाइल और सीओ, मतलब यहां पे कोबाल्ट की बात की गई है, यहां पर ये बात की गई है। हाँ, सबसे पहले ऑक्सीडेशन स्टेट देख लो, यहां पर से कोबाल्ट एलाइल का होता है माइनस वन, ये हमारा न्यूट्रल होता है, न्यूट्रल है, ओवरऑल कोबाल्ट यहां प्लस वन में है। यहां पर से देखोगे तो ईटा थ्री एलाइल और ये पीएमई थ्री यहां पर भी प्लस वन में है, तो इसका मतलब लिगेंड के बिहाफ पर होगा, लिगेंड के बिहाफ पर होगा तो सीओ के साथ में यहाँ ईटा एलाइल ये जुड़ा हुआ है, इसके साथ में यहाँ पे पी ओ एम ई ग्रुप लगा हुआ है, P O M E group लगा है, एम ई थ्री एक लगा है, यहां पर सीओ लगा है, यहां पर सीओ लगा है। दूसरा ग्रुप देखोगे तो यहां पर से सीओ लगा है, यहां पर से सीओ लगा है, लेकिन यहां पीएमई थ्री लगा है और साथ में क्या लगा है, ये तो लगा ही है, यहां पे इसके ऊपर मिथाइल है और इसके ऊपर मिथाइल है। तो ध्यान से देखो क्या होगा, ये इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा होगा, ये मिथाइल, इसमें तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है तो ओवरऑल मेटल की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही, पहली चीज। दूसरी चीज POME POMe3 जो है ये हमारा पाई एक्सेप्टर है। अच्छा, ये कैसा है, पाई एक्सेप्टर है, ना ही ये इलेक्ट्रॉन मेटल पे बढ़ा रहा है, ऊपर एक्सेप्टर खींच भी ले रहा है और खींच रहा है। लेकिन ये कैसा होता है, ये देता है, मतलब होता ये भी पाई एक्सेप्टर, लेकिन इसके कंपैरिजन में कम। पाई एक्सेप्टर सीरीज लिखवाता हूं, यहां लिखवाने का टाइम नहीं वेस्ट होगा, नहीं तो लिखना है तो एक बार देख लो। PF3 सबसे ज्यादा, फिर PCl3 होता है, फिर यहां पर PO, यहां पर AR का होल थ्राइज होता है, मतलब POPH3 जो लिखा होता है वो, और उसके बाद यहां पर POR का होल थ्राइज होता है, फिर आपका PPH3 होता है, फिर आपका PR3 होता है, और सबसे लास्ट में, सबसे लास्ट में आपका P टर्सरी ब्यूटिल का होल थ्राइज। ये PR3 क्या है, यही वाला है, और ये जो POMe3 है वो कौन सा है, ये वाला है। तो कौन सा ज्यादा बेटर पाई एक्सेप्टर है, ये आपकी पाई एक्सेप्टर सीरीज है। पाई एक्सेप्टर सीरीज है, मैंने अभी बताया जितना ज्यादा पाई एक्सेप्टर उतना ज्यादा म्यूसीओ, तो ज्यादा पाई एक्सेप्टर ज्यादा म्यूसीओ। दूसरी चीज यहां पर CH3 CH3 electron density बढ़ा रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएंगे तो ये कहानी ये भी घटा रहा है। दो दो केस है, इसीलिए यहां पर से ये कह रहा है कि इसकी ज्यादा होगी, इस वाले की ज्यादा होगी इसके कंपैरिजन में। तो यस, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बॉन्ड ऑर्डर बहुत डिक्रीज हो गया, स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो जाएगी। लास्ट केस में बात करते हो, यहां पर से ऑक्सीडेशन स्टेट देख लो एक मिनट के लिए, यहां पे कार्बोनिल है, ये ये भी कार्बोनिल लिख लेना प्लीज। उसके बाद अगर यहां पर देखते हो तो ये हमारा माइनस वन माइनस टू, यहां इसकी वजह से ये आ जाएगा प्लस टू, और इसकी वजह से यहां पर Fe कहां पे है, ये भी प्लस टू में है। दूसरी चीज क्या है, यहां पर देखो क्या है, CF3 है, और यहां पर और सारी चीजें तो सेम है। अब देखो ये कैसा है, बढ़िया पाई एक्सेप्टर है, ये कैसा है, ये भी बढ़िया पाई एक्सेप्टर है, और इसके कंपैरिजन में ये कैसा है, ऊपर देखो ये डोनर टाइप का है, मतलब उतना एक्सेप्ट नहीं करेगा। और दूसरी चीज CH3, ये तो डोनर ही है, मतलब ये भी डोनर टाइप का, ये भी डोनर टाइप का। यहां ये भी बढ़िया एक्सेप्टर है पाई एक्सेप्टर, और ये भी पाई एक्सेप्टर। हम देख रहे हैं कि एक्सेप्टर वाले जो होते हैं म्यूसीओ बढ़ाते हैं, तो इसमें जो एरो है ये उल्टा लग गया, इधर होना चाहिए, इसीलिए गलत हो गया। हमसे पूछा क्या था, इनकरेक्ट पूछा था, तो इसीलिए आंसर भी यही हो जाएगा। बड़ा क्वेश्चन था, बस खाली समझना था। जल्दी से देखो यहां पर क्या है, यहां पर से पूछा गया CPCRNO2Cl on reaction with NaBH4, sodium borohydride के साथ अगर इसकी रिएक्शन कराते हो तो फॉर्मेशन ऑफ ए डाइमर, एक डाइमर फॉर्म होता है। The correct set of infrared spectral bands for the mu NO stretching mode of the given dimer A is. अब यहां पर हमसे स्ट्रेचिंग मोड के लिए पूछा गया है। अगर आप देखोगे यहां पर सीपी है, ठीक है, ये सीपी है, यहां पर सीआर है, इसके बाद यहां पर एनओ ये हो गया, और Cl की रिएक्शन किसके साथ कराई गई है, यहां पर से बेटर होगा ऐसे लिखूं, Cp हो गया, ठीक है, यहां पर से दो, ठीक है, और यहां पर से Cl है, और इसकी रिएक्शन किसके साथ कराई गई है, NaBH4 के साथ, NaBH4, ठीक है। जैसे ही होगा NaBH4 आपको पता है हाइड्राइड देगा, हाइड्राइड इसके साथ ये निकल जाएगा, ये भी सॉफ्ट, ये भी सॉफ्ट होता है, और यहां पर कुछ NO S NO Cr, हम्म ये टर्मिनल वाले NO, और यहां ये प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। यहां पर देखोगे तो क्या है, यहां पर पांच होगा, यहां पर इसका कितना होगा, तीन होगा, टर्न ये है, ये भी तीन होता है, ये भी तीन होता है, ये छह होता है, ये छह होता है, ये तीन होता है, ये पांच होता है। तो पांच पांच दस, छह छह बारह, मतलब बाईस, बाईस और उसके बाद बाईस बारह यहां से चौंतीस हो रहा होगा। अब आपको लगेगा यहां पे मेटल मेटल बॉन्ड तो कंफर्म प्रेजेंट होगा, लेकिन ये आपका हुई बुक का क्वेश्चन है, ठीक है, सुन लेना, हुई बुक का क्वेश्चन है। अगर आपका ऑप्शन में, मतलब मैं बता रहा हूं 99.9% स्टूडेंट क्या करेंगे, अगर पहले ऑप्शन, मतलब ये पहले पे हो चाहे चौथे पे हो, हमें नहीं पता है, लेकिन अगर ये वाला ऑप्शन होगा तो आप कहोगे हाँ हंड्रेड परसेंट ये एग्जिस्टेंस होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ये हुई बुक का क्वेश्चन है और एज सच ही ऐसे वहां पर रिएक्शन गिवन है, और उसके बाद प्रोडक्ट में क्या है ना, प्रोडक्ट में आपका ये मेटल मेटल बॉन्ड गिवन नहीं है। सुन लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं, क्योंकि इन जनरल हम लोग देखते हैं ब्रिजिंग वाले हो चाहे जो हो, वो क्या फॉलो करते हैं, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल, लेकिन यहां पर ये हुई बुक का क्वेश्चन है और चौंतीस इलेक्ट्रॉन रूल कंप्लीट होता है, मतलब यहां पर मेटल मेटल बॉन्ड नहीं बनता है, जबकि बनना चाहिए क्योंकि स्टेबिलिटी और ज्यादा आ जाती है डाइमर्स में जितने number of metal metal bond बढ़ते हैं, लेकिन यहां पे नहीं होता है। चाहे आप इसको जैसे याद कर लो, मुझे नहीं पता है, बट आपको क्या करना है, ये कंप्लीटली क्वेश्चन याद कर लेना, उसमें कोई रीजन नहीं मेंशन है कि क्यों ऐसा हो रहा है, लेकिन यहां पर ये 34 इलेक्ट्रॉन रूल को ही फॉलो कर रहा, मतलब ओवरऑल 17 इलेक्ट्रॉन में ही स्टेबल है। लेकिन इन सबसे हमसे मतलब नहीं था, हमसे क्या पूछा गया था, म्यू एनओ की स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी, तो एक है हमारा टर्मिनल और एक है हमारा ब्रिजिंग, तो यहां पर से हम लोग की बात करेंगे म्यू एनओ, ठीक है, यहां पर से एक आएगा ब्रिजिंग में, ब्रिजिंग, और ब्रिजिंग में हमेशा स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी चाहे वो कार्बोनिल की हो या किसी की हो हमेशा कम होती है, ठीक है, और ये रहती है टर्मिनल की। तो जब आप इसको देखोगे तो आप एक पाओगे कि एक की कितनी है, यहां पे 1672 के आसपास होती है और एक की 1505 के आसपास। ये कॉपी पे लिख लेना, एग्जाम से एक दिन पहले याद कर लेना, अगर याद रहे तो ठीक है, नहीं तो कार्बोनिल्स की जरूर याद रखना, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दोनों पर्सपेक्टिव से, एक स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी से, एक दूसरा ये वाली चीज बहुत डायरेक्ट बुक का क्वेश्चन है, कभी भी आ सकता है, इसलिए आपके सामने मैंने मेंशन किया हुआ है। चलिए ये क्वेश्चन देख लीजिएगा, बढ़िया सा लेंदी क्वेश्चन है, खाली देखने में लेंदी लग रहा है, है नहीं। यहाँ क्या है, the compound R E C O का whole five B R upon UV radiation, मतलब यहाँ यूवी रेडिएशन दी गई है, resulted in evolution of an equimolar amount of colourless gas. याद आया, कलरलेस गैस मतलब आपका सीओ ग्रुप निकल जाता है, मतलब कार्बोनिल गैस निकलती है, and the formation of new stable complex. जब इसको आपने क्या किया है, यहां पर यूवी रेडिएशन डाला है तो सीओ गैस निकल गई और वहां पर एक तरह से कह लो डाइमर का तो मेंशन नहीं है, लेकिन न्यू स्टेबल कॉम्प्लेक्स बन रहा है। The infrared spectrum of compound, मतलब आईआर रेडिएशन स्पेक्ट्रम अगर देखते हो, वो बताता है absence of any metal metal bond. वो खुद बता रहा है मेटल मेटल बॉन्ड की फॉर्मेशन या प्रेजेंस नहीं है, but and shows band in the range of this region. ये रीजन कौन सा है तो याद रखना, म्यू सीओ जब भी टर्मिनल पोजीशन पे जुड़ता है, टर्मिनल पोजीशन पे जुड़ता है तो इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी 2850 से लेके 2120 या 2130 तक भी जा सकती है। और यहां पर जो दोनों रेंज ली गई है दोनों ही इसके अंदर है, दोनों ही इसके अंदर आ रही है, ठीक है। The starting material this Br also shows band in the same spectral range. The correct structure of the compound X is. देखो ये किसका है, जब टर्मिनल में होता है, और म्यू सीओ अगर ब्रिजिंग में चला जाता है तो अभी हमने बताया था ना ब्रिजिंग में स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी घट जाती है, तो यहाँ पे 1750 से लेके 1850 सेंटीमीटर इनवर्स देखने को मिलती है। अब ये अगर आपको समझ में आ गया हो तो बताइए, ये कह रहा है कि ब्रिजिंग में तो गई नहीं है, क्यों नहीं गई? क्योंकि अगर ब्रिजिंग में गई होती तो वैल्यू यहां आती। तो यहां पर आपके पास क्या है, आर ई है, सीओ का होल फाइव है और बी आर है। जैसे ही आपने यहाँ पे एच न्यू डाला, यहां पर से एक गैस निकल रही है और गैस निकल रही है और ओवरऑल यहाँ पे डाइमर बन रहा होगा, और डाइमर अगर बन रहा है तो यहां पर से एक बी आर ये ले लो, एक बी आर ये ले लो। इसके अलावा मेटल मेटल बॉन्ड भी हम नहीं रखेंगे, यहां पर से वन टू, यहां पर से वन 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 और ये रहा ऐसे। अब कहा क्या गया है, the compound upon UV radiation result in the evolution of equimolar amount of colourless gas and the formation of new stable complex. मतलब यहां पर से आपका क्या करना है, ये यहां पर से एक मिनट रुकना, यहां पर से equimolar equimolar amount of colourless gas, colourless gas तो यहां से दो निकलेंगी, मतलब यहां पर से क्या होगा, दो सीओ निकल जाएंगे। अच्छा हाँ ठीक है ठीक है, यहां पर से क्या है, देखो दो सीओ निकल जाएंगी और आपका ये डाइमर बन जाएगा। यहां पर से दो सीओ निकल गया, एक दो तीन चार, ये चार हो गया, ये सीओ ये सीओ ये सीओ ये सीओ। यहां से ये प्रूफ हो रहा है कि ये कहां पे है, ये सारे टर्मिनल में है, जैसे पहले भी थे वैसे ही अभी है। अब इनका अगर आप इलेक्ट्रॉन काउंट कैलकुलेट करोगे तो मन तक रे, ये यहां इसका सात होता है, सात दो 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 आठ सात पंद्रह, और इसका तीन होता है, इसका तीन होता है, पंद्रह और पंद्रह छह कितने हो गए, पंद्रह छह इक्कीस हो गए, और इक्कीस सात अट्ठाईस और अट्ठाईस और ये सॉरी अट्ठाईस और यहाँ पर आठ इसके अट्ठाईस आठ छत्तीस हो गया, मतलब ओवरऑल इस कॉम्प्लेक्स का छत्तीस इलेक्ट्रॉन काउंट भी पूरा है, मेटल मेटल बॉन्ड नहीं प्रेजेंट है, यहां पर ये है। देखो इस सारी चीजों को आपको इतना नहीं पढ़ना होता, आपको ऐसे ही यहां से थोड़ा बहुत निकाल लेना है। ब्रिजिंग में है तो यहां पे वैल्यू आ नहीं सकती है, ब्रिजिंग में है तो कभी वैल्यू आ नहीं सकती, ब्रिजिंग में है तो वैल्यू आ ही नहीं सकती, सिर्फ एक ही पॉसिबिलिटी थी। मेटल मेटल बॉन्ड यहां पे प्रेजेंट नहीं है वैसे किसी में भी। तो यहां से आपका मैंने कंप्लीट जितने क्वेश्चन थे बीस क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा बेहतरीन, बहुत ज्यादा लेंदी और नए टॉपिक थे। मुझे पता है बहुत सारों में आपका दिमाग घूम गया होगा, लेकिन टेंशन न लीजिए, यही वो क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपके एग्जाम में आते हैं, पहली बार देखते हैं तो आपकी हालत खस्ता हो जाती है, खराब हो जाती है। लेकिन अगर यहां पे अगर क्वेश्चन करके गए होंगे, ऐसा ही क्वेश्चन जैसे दो मिनट पहले मैंने हुई वाला क्वेश्चन ये दिखा रखा है, ये रहा, आप जाओगे तो देखोगे इस तरह का क्वेश्चन रखा है, आप कभी ऑप्शन ही नहीं सेलेक्ट करोगे, कभी नहीं करोगे। पहली बात तो ये प्रोडक्ट ही नहीं बना पा रहे हो, ये कुछ और कर रहे होगे, यहां से हाइड्राइड हटाओगे, क्या करोगे, पहली बात तो डाइमर ही नहीं बनाओगे, और अगर डाइमर बनाया तो विदाउट मेटल मेटल बॉन्ड कोई भी बच्चा, मतलब मैं भी अगर एज ए स्टूडेंट बैठा होता तो वही लगाता, बिकॉज क्योंकि जो डाइमर है ये तो पक्का ही मेटल मेटल बॉन्ड बना के, ऐसे तो इनमें क्या हो रही, थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग हो रही, मेटल मेटल बॉन्ड बनाने तो इनके बीच की दूरी कम होगी और स्टेबल होंगे, लेकिन फिर भी नहीं बन रहा है। और आपको भी पता है, याद रखना, कोई भी टीचर कैसा बता रहा है डजेंट मैटर, बस आपको ऑथेंटिक चीज पता होनी चाहिए, बुक में क्या गिवन है वही पूछा जाएगा, इररिलेवेंट चीज पढ़ने से सुनने से कोई मतलब नहीं होता है। ये आपका हुई बुक में दिया है, मेरे हिसाब से आप जानते ही होंगे, हुई one of the best inorganic की बुक है, हाउस क्राफ्ट है, दो ही तीन बुक है जो चलती हैं, जो एग्जाम में किसी भी क्वेश्चन को क्वेश्चन करने में हमारी मदद करती हैं। तो इस तरह के भी क्वेश्चंस आपको आने चाहिए, अगर आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात, नहीं आ रहे हैं तो टेंशन न लो, हम लोग आपके साथ हैं, इसी तरह तैयारी में बूस्टअप करते रहे। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू सो मच.